पाकिस्तानी को धंधा करना आता है।
नहीं, धंधा करना नहीं आता। हमारे पास अना इतनी बड़ी है कि हम कंगले होके भी चला रहे हैं एक एयरलाइन को जिसपे हमें पता है कि उसका कोई फ्यूचर नहीं है। Everybody should do their own job. Sorry to say this, but a जज can not make a dam. वो इब्ने कासिम जिसका कोई वास्ता नहीं हमसे भाई, वो सत्रह साल का लड़का आया था लुटेरा टाइप का, वो यहाँ पहुंचा ही नहीं, वो तुमने उसके, उसके नाम पे पार्क बना दिया। काफी लोग कहते हैं ठीक है the British were this, the British were that. भाई शुक्र करो कि वो तुम्हें ये इतना सारा architecture दे गए, पूरा शहर बना के दे गए, सब कुछ दे गए।
रेल रेलवे दे गए, कनाल सिस्टम दे गए, इरिगेशन दे गए,
अगर ये सब कुछ आज ना होते तो सोचो क्या हालत होती भाई, हम सोमालिया होते।
सोमालिया होते।
रोज रोड बनती है और फिर रोज रोड वो खुदती है। यार अगर पता है कि गैस की लाइन डलेगी, सूरज की लाइन डलेगी, केबल डलेगा, तो सबको बुला के इधर डाल लो भाई। पांच साल में क्या हो सकता है यार, कुछ हो सकता है?
कुछ भी नहीं।
You can't do anything in five years.
Hmm, हाँ,
It's like a dog going round and round chasing its own tail. हमें भी एक जमाने में ऑफर हुई थी इंटरिम गवर्नमेंट में मिनिस्टर बनने की, चार सौ करोड़ पे साइन करना था।
माशाल्लाह।
क्यों डर लगता है पाकिस्तानी कहते हुए? क्योंकि लाइन से निकाल के कहेंगे घर जाओ अपने। Why would talent work for you और with you if you don't respect the talent? No countries will survive on short term planning. Why have we become arrogant? Why can't we be normal, humble like other countries? हम इंडिया से कम्पीट करेंगे, इंडिया को ये दिखा देंगे। अबे छह सौ बिलियन डॉलर के अकाउंट में पड़े हुए हैं भाई, एक बिलियन है तुम्हारे अकाउंट में। बंदा बात करे तो अपनी औकात के हिसाब से ही करे ना यार।
किम कार्डेशियन के पास एक से ज़्यादा बिलियन है, मतलब she is worth more than all of us.
सोचो।
हाँ भाई, क्या हाल है भैया? आज के जो हमारे पॉडकास्ट के गेस्ट हैं, ना सिर्फ वो एक बहुत मशहूर डिज़ाइनर, अपनी फील्ड के कामयाब तरीन इंसान हैं, बहुत इंटरेस्टिंग आदमी है, लेकिन एक बहुत ही पैट्रियाटिक पाकिस्तानी और कड़वा सच बोलने के आदी हैं। बड़ी ज़बरदस्त हमारी डिस्कशन रही, बहुत मज़ा आया। Deepak Perwani उनका नाम है, आप सब उनको जानते हैं। दीपक के साथ हमने बात की पाकिस्तान कैसा था, कैसा हुआ, कहाँ जा रहा है, एज अ माइनॉरिटी उनके क्या चैलेंजेस रहे हैं, साथ ही साथ फैशन डिज़ाइन से रिलेटेड भी हमने काफ़ी बातें की, लेकिन पाकिस्तान की बात सबसे ज़्यादा की। तो आइए चल के पॉडकास्ट देखते हैं और सुनते हैं Deepak Perwani को। Deepak, thank you for joining me. और बड़े अरसे से मैं चाह रहा था आपसे गुफ्तगू करें।
नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया आपने बुलाया और अब देखते हैं क्या होता है हमारे साथ।
<laughs> हमारी एक बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन हुई थी, आपको पता नहीं याद हो नहीं, अरसलान के घर पे, हमारे म्यूचुअल फ्रेंड, और हम ये बात कर रहे थे, आप in fact you raised a very good point, और मैं आज सुबह टीम को भी बता रहा था कि दीपक कह रहे थे कि भाई इंसान मर जाते हैं, बिल्डिंगें पीछे रह जाती हैं, और यूरोप भी जो है हाँ architecture पे ही चल रहा है, और हमने यहाँ सत्तर सालों में कुछ नहीं बनाया, रह दे के एक हिंदू मारवाड़ी का मोहट्टा पैलेस वही बेच रहा है।
<laughs> जी जी, architecture में हाँ, वहाँ पेरिस ही बेच रहे हैं आज तक, और क्या है। <laughs>
बट इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, like can you explain?
Importance कोई नहीं है। इंपॉर्टेंस यही है कि जैसे मुल्क बढ़ता है आगे और जैसे चीज़ें चेंज होती हैं, architecture डिफाइन करता है, ठीक है।
Hmm
फिर वो घर हों या मस्जिदें हों या वो आ, क्या कहते हैं पैलेसेस हों या होटल्स हों, जो कुछ भी हो। हम तो सत्तर साल में architecture भी सही नहीं बना सके। इस्लामाबाद की का architecture देख लो, बड़ा खूबसूरत सा शहर है।
hmm
अगर वो वादियाँ ना होती और वो हरे भरे खेत ना होते आसपास, तो मेरे ख्याल में फैसल मॉस्क के अलावा और सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के अलावा बाकी architecture तो बड़ा थका हुआ है फॉर अ न्यू सिटी।
hmm
<laughs>
सही। तो as a designer yourself obviously you understand design और उसके uh, क्या पॉजिटिव असरात हो सकते हैं माशरे पे।
hmm हम्म
uh, तो थोड़ा सा समझाएं कि अब जैसे हमारे यहाँ देखिए जितनी भी नई डेवलपमेंट हो रही है सीधे सीधे डब्बे बनते हैं, स्क्वायर डब्बे हैं, ना उसकी कोई शेप है ना कोई एस्थेटिक वैल्यू है, कुछ भी नहीं, बस ये सीधे डब्बे बनाए बेचो, बनाओ बेचो और मल्टीप्लाई करते हुए जा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो ऑफ सीन, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
आई थिंक वो बड़ा मिलिटेंट स्टाइल, मिलिटेंट स्टाइल क्या कहेंगे उसको, वो बैरक स्टाइल architecture जिसको आप कहेंगे।
हम्म,
स्कैंडिनेवियन नहीं कह सकते बिकॉज हम कोशिश तो कर रहे हैं स्कैंडिनेवियन करने की, लेकिन it's not minimal Scandinavian architecture जिसको अगर हम अगर देखेंगे तो वो एक वे ऑफ लाइफ भी है जो कि स्कैंडिनेविया में या नॉर्वे और उन कंट्रीज़ में ज़रा पाया जाता है।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
uh, हमारे पास हम architecture से आइडेंटिटी नहीं बना सके। Architecture is very important, जैसे मुगलों का architecture समझ ले, या अगर आप बार्सिलोना जाएं तो गाउडी का architecture समझ लें, अगर आप पेरिस जाएं तो आप एफिल टावर की बात करते हैं, अगर आप इंडिया में ताजमहल की बात करते हैं तो बुर्ज खलीफा को देख लें, अगर दुबई में न्यू architecture में पेट्रोनास टावर देख लें, तो Pakistan में हम एक उसकी आइडेंटिटी नहीं बना सके।
हम्म, हम्म, हम्म,
ठीक है, अगर हम आम, आम, क्या कहते हैं लास्ट seventy five years, six seventy six years now, seventy six years देखें तो अगर जिन जिन बिल्डिंगों में हमें फ़ख्र फ़ख्र है, उसमें मोहाटा पैलेस है, उसमें फ्रेयर हॉल है, उसमें आम, क्या कहते हैं बी वी एस पारसी स्कूल हो गया, या पूरे पुराने चर्चों की जो बिल्डिंग्स हैं, लाहौर में भी अगर आप देख लें तो वो सारी पोस्ट कॉलोनियल architecture है।
हम्म, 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 हम्म,
What is the new architecture? Because मैं भी मर जाऊंगा, आप भी मर जाएंगे, और दुनिया में ये होता है, रह गया है तो मिस्र के पिरामिड्स रह जाएंगे और ग्रीक के ग्रीस ग्रीक कॉलम्स रह जाएंगे ग्रीस के।
हम्म,
तो हम समझते हैं कि at least as a as a designer और as somebody who is interested in design, आप यही समझते हैं कि दुनिया आगे चली जाती है लेकिन architecture रह जाता है, और कपड़े फट के कभी बच जाते हैं, कभी ख़त्म हो जाते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
<laughs>
अच्छा, व्हाट इज योर ऑब्जर्वेशन, क्या Pakistan या पाकिस्तानी को धंधा करना आता है?
नहीं, धंधा करना नहीं आता।
What can, like, if if things were in your hand, what would you change?
देखो, धंधा अगर करना आता हो ना तो मेरे ख्याल में पीआईए जो है वो खसारे में ना हो, ठीक है।
Hmm,
और अगर धंधा करना आता हो, कोई भी बिजनेस है, अगर चलो ठीक है नुकसान हो भी रहा है उसमें, तो आप उसको बंद कर देते हैं, या आप उसको हैंड ओवर कर देते हैं, या आप उसकी मैनेजमेंट चेंज कर देते हैं, या आप उसको यू फाइंड अ सोल्यूशन, ठीक है। आप उस धंधे में पिछले पच्चीस सालों से या चालीस सालों से नोइंग कि वो नुकसान कर रहा है, पैसे नहीं डालते, ठीक है।
hmm, right,
तो अगर उस हिसाब से हम देखें तो तकरीबन जितने भी और और टाइम भी चेंज हो चुका है, बिकॉज नाउ स्टेट इंस्टीट्यूशंस जो कि है एटलीस्ट गवर्नमेंट जो हैं दुनिया में, they are more about governance rather than trying to run a company and rather than trying to run profits and rather than trying to run an airline or a, or a mill or uh, or any kind of businesses, ठीक है।
hmm, hmm, hmm,
तो हमारे पास वो मॉडल अभी तक चेंज नहीं हुआ, ठीक है। और हमारे पास क्या कहते हैं, अना इतनी बड़ी है कि हम आ, क्या कहते हैं कंगले होके भी आ, चला रहे हैं एक एयरलाइन को जिसपे हमें पता है कि उसका कोई फ्यूचर नहीं है, ठीक है, कि oh it's a national carrier, we can not shut it down.
हम्म हम्म
What is that even supposed to mean?
Hmm
That doesn't mean anything. Japan Airlines shut down and started again.
hmm
Philippine Airlines shut down. Air India just went back to Tata. There are so many examples कि जहाँ पर कोई एक चीज़ नहीं चल रही तो find a better solution.
हम्म हम्म
Okay, Roosevelt Hotel is a great example कि आपको वो मिली और वो एक लेगेसी होटल है बिकॉज उसके ऊपर प्रेसिडेंट, अमेरिकन प्रेसिडेंट का नाम है उसके ऊपर, और उसको भी आप नहीं चला सके तो आप चला क्या सके?
हम्म। वहाँ पे भी रेफ्यूजी की वैक्सीनेशन हो रही हैं।
बिल्कुल।
कल ही मैंने उस पर एक रील देखी थी, उसके बाहर लंबी सी लाइन लगी है, लोग उसके बाहर सो रहे हैं, homeless people, they are not really homeless, refugees हैं, और चूंकि सुबह जल्दी क्यू में लगना है तो रात को आके वहीं पे कैंप आउट कर रहे हैं।
hmm.
तो उसके चारों तरफ एक तरफ कहने, कहने को बिलियन डॉलर प्रॉपर्टी है।
पाकिस्तानी रेफ्यूजीज तो नहीं पहुंच गए ना?
नहीं, I am not sure, but होंगे, थोड़े बहुत होंगे।
चलो चलो,
अच्छा, ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि गवर्नमेंट का काम गवर्नेंस होता है, या और फिर गवर्नमेंट को एक साजगार माहौल देना होता है, काम काम वालों ने करना होता है।
एब्सोल्युटली।
तो आ, और जो आपने बात की अना की, और हमें हम यहाँ अपने मुल्क में भी देखते हैं कि हमारे यहाँ हर बंदा अपना काम छोड़ के जो उसको वो भी नहीं आता वो दूसरे काम में कि मैं मैंने ये भी करना है, मैंने ये भी करना है, ये भी करना है। And I think that has been the reason कि हम प्रोपेल नहीं कर पा रहे।
आप प्रोपेल करने के लिए देखो विजन अगर चाहिए हो तो मुदाखलत जो होती है वो जितनी कम हो, जैसे आपने कहा कि everybody should do should do their own job, और मेरे ख्याल में लोगों को माइंड नहीं करना चाहिए, but sorry to say this, but a जज can not make a dam, it just doesn't make any sense, right?
या वही। hmm
I mean, वो तो अगर कल मैं जहाज़ बनाने के लिए निकल पड़ूँ तो मुझे जहाज़ के बारे में क्या पता होगा।
हम्म
सो या अगर हर कोई अपने अपने दायरे में रहे और अपने जॉब और अपनी अपनी जो उनकी उनको जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है उसको पूरा करे, then we can definitely move forward.
हम्म हम्म
बहुत इंपॉर्टेंट पहली। Second, rhetoric, you can't be living in the eighties, you can't. दुनिया आगे निकल चुकी है, ठीक है, सबके पास सेल फोन है, सबके पास टेक्नोलॉजी है, ठीक है। अगर आ, आ, मतलब मैं एक छोटे से गाँव मीरपुर ख़ास से बिलोंग करता हूँ, अगर वहाँ पे अगर मैं अगर मैं आ, क्या कहते हैं ज़मीनों पे जाऊँ या लैंड्स पे जाऊँ तो कहीं ना कहीं एक सेल फ़ोन ज़रूर है जो उन्होंने डब्बे के ऊपर रखा हुआ और सारे बच्चे बैठे हुए हैं उसमें मूवी देख रहे हैं वो सारे, ठीक है।
हम्म
सो हम ये कहें कि जी एजुकेशन नहीं है लेकिन टेक्नोलॉजी आ गई है, और अगर टेक्नोलॉजी आ गई है तो फिर आपको भी उसके हिसाब से आगे बढ़ना होगा।
हम्म हम्म
सेकेंडली, रिस्पेक्टेबिलिटी, जो कि you have lost over the years. Okay, आपके पास एफडीआई आता है, भाग जाता है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट जिसकी मैं बात करूँगा, we have always had problems with contractual problems.
हम्म
Iran pipeline is again another problem that's gonna come up.
हम्म
उससे वैसे वो पावर प्लांट आया, अगेन अनदर इशू। उससे पहले रेकोडेक आया, उसका इशू आया।
रेकोडिक था।
सो What is the what is wrong के we always have issues with our contracts? What is wrong that के जो डिसीजंस हम ले रहे हैं, क्या वो शॉर्ट टर्म डिसीजंस हैं, क्या वो लॉन्ग टर्म डिसीजंस हैं, क्या वो डिसीजंस Pakistan की आवाम को सौ साल बाद बेनिफिट करेंगे? और मेरे ख्याल में आजकल के ज़माने में इन द ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जो भी डिसीजन लेने चाहिए वो यही लेने चाहिए कि जी ये रोड भी अगर बना रहे हो तो आठ लेन का बनाओ, बिकॉज सौ साल के बाद ये काम आएगा।
हम्म। True true true.
और इसकी बड़ी अच्छी एग्जाम्पल है हमारे आगे कि you know London is an old city, तो उसमें रोड छोटे हैं, लेन्स छोटे हैं। New York is a is a new city, ठीक है।
हम्म
जब वो बन रहा था तो उन्होंने क्या सोचा था कि उसकी पॉपुलेशन ये होगी कि उन्होंने पहले ही आठ लेन रोड बना दी और इतनी बड़ी बड़ी जाइगेंटिक बिल्डिंग्स बना दी और सेंट्रल पार्क बना दिया।
हम्म
तो प्लानिंग का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है और वो प्लानिंग जो है वो अगेन architecture पे आ जाती है, ठीक है।
हम्म हम्म
हम यहाँ पर रह रहे हैं एक बैरिक स्टाइल हाउसिंग में, ठीक है, जहाँ आपको ये तक नहीं पता कि जी साथ वाला नेबर कौन है, ठीक है, ना सामने कोई पार्क है कि बच्चे जाके खेल सकें और नेबर्स उसमें जमा हो जाएं।
हम्म।
वो कोई भी नहीं है, चादर और चार दीवारी है अब तक चल रही है, ठीक है।
कि सोश, सोशल कोहेजन नहीं किसी किस्म की। हम्म।
और क्या कहते हैं, अल्लाह भला करे कोविड का कि कोविड में सबने बाहर वॉक शॉक करना शुरू कर दी, थोड़े अपने घर से लोग निकले तो हम भी अपने नेबर्स को जान गए, बिकॉज मैं भी पच्चीस साल से तो रह रहा हूँ इस एक ही घर में, मुझे अभी तक अपने नेबर्स का नहीं पता था। <laughs>
<laughs> इंटरेस्टिंग। अच्छा, आपने ये टाउन प्लानिंग और सिटी प्लानिंग की बात की। आ, हर जगह यही सोच के किया जाता है कि भाई आने वाले वक्तों में, यानी बीस साल बाद या चालीस साल बाद, it has to be sustainable, यानी कि आप हर बीस दस साल बाद बुलडोज़र लेकर आ रहे हैं और तोड़ रहे हैं और फिर नया बना रहे हैं।
बिल्कुल।
और ये जो आपने बात की ना कॉन्ट्रैक्ट्स वाली, मुझ कुड इट बी बिकॉज कि हमारे यहाँ वो वन मैन शो इतना है कि आप आए, आपने बोला नहीं जी ये पिछले वाले का सब उधेड़ दो, सब बेकार है, मैं बताऊंगा कैसे करना है। आपका टेन्योर इतना सही था, फिर आपके बाद जो है ऐसा बोला नहीं जी दीपक साहब गलत थे, सारा लपेटो, तो हम किसी तरफ जा ही नहीं पा रहे,
तो उसमें दो जो चीज़ें बड़ी अच्छे, बड़ा अच्छा आपने सवाल पूछा, और ये हमने देखा है in all governments. In fact जो गवर्नमेंट पीछे की आती है और दूसरी नई वाली, वो पुराने वो आ, अच्छा प्रोजेक्ट भी या something good that was going to happen वो उस गवर्नमेंट का रोक देती है, which is something that I don't understand at all.
या नाम चेंज कर देती है।
चलो तुम नाम चेंज कर लो, चलो सबको शौक है अपने अपने बाप और माँ बाप का नाम लगाने का और बच्चों का नाम लगाने का, और बच्चे शायद पैदा भी नहीं हुए थे उस वक्त के नाम भी लगे हुए हैं, चलो कोई बात नहीं, लगा लो तुम नाम, तुम इसी में खुश हो जाओ।
हम्म
लेकिन if it is good for the people, why do you insist on removing it? ठीक है, अ सिंपल एग्जाम्पल वुड बी कि रोज़ रोड बनती है और फिर रोज़ रोड वो खुदती है। यार अगर पता है कि गैस की लाइन डलेगी, पाइप की वो सूरज की लाइन डलेगी, इंटरनेट की लाइन डलेगी, केबल डलेगा, तो सबको बुला के इधर डाल लो भाई, राइट? तो आप पैसा बर्बाद कर रहे हैं और वो नुकसान भी कॉन्स्टेंटली हो रहा है। एट द सेम टाइम आप जो है कंज्यूमर जो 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 शहरी है पाकिस्तानी, उसको भी तंग कर रहे हैं, उसका घर तोड़ के और फिर उसको आप छोड़ के चले जाते हैं, उसको पेव नहीं करते, ठीक है।
हम्म हम्म
दूसरा जो डेवलपमेंट की आपने बात की, तो I don't understand, I really don't understand, because पाँच साल में तो कुछ भी नहीं हो सकता। पाँच साल में क्या हो सकता है यार?
हम्म कुछ भी नहीं।
कुछ हो सकता है? You can't do anything in five years.
हम्म
So for for any government to come in, um, जो कि माशाल्लाह पाँच साल मेरे ख्याल में it was only Asif Ali Zardari साहब गवर्नमेंट that जिन्होंने अपना पाँच साल का टेन्योर एज प्रेसिडेंट पूरा किया था।
हम्म।
अदर देन that सारी गवर्नमेंट जो है आपकी तीन साढ़े तीन साढ़े तीन साल में तीन साढ़े तीन साल में क्या बंदा सीखेगा और कहाँ वो मुल्क आगे बढ़ सकता है?
हम्म। तीन साल में तो बच्चा ग्रेजुएट नहीं होता।
Absolutely. So it's just a futile exercise. It's like a dog going round and round chasing its own tail.
हाँ। Hmm.
Okay.
Hmm.
And uh, do you think that the Awam is stupid or not very intelligent? And we're just looking, क्या कहते हैं, जिंदगी तमाशा देख रहे हैं हम बैठे हुए और क्या।
<laughs> But do you think this can sustain in the age of social media? अब लोगों को बड़ी अकल आ गई है, लोग वोकल भी हो गए हैं, लोगों के बहुत सारे बुत भी टूटे हैं। आ, कल मुझे एक मैसेज आया, आई आई वाज मैं ट्रैवल करके वापस आया तो मेरा वो सूटकेस पूरा ही फाड़ के दिया हुआ था सिक्योरिटी ने, तो मैंने ज़रा सी वीडियो बनाई, तो एक बच्चे ने मुझे मैसेज किया कि पहले मुझे लगता था आप आप ना कुछ हद से ज़्यादा ही एमी रोना करते हैं, बट अभी मुझे सऊदी आए हुए पंद्रह दिन हुए हैं तो मेरी ज़रा आंखें खुली हैं, तो अब मुझे समझ आ रहा है आप क्यों फ्रस्ट्रेट होते हैं।
वाह,
तो जैसे जैसे लोग ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल नहीं भी कर रहे, यूट्यूब पे बैठ के आप किसी भी शहर का नाम लिख के फोर के लिखो, उसकी सड़कें वड़कें सब आ जाती हैं, तो लोग अवेयर हो रहे हैं।
सब कुछ बिल्कुल।
So do you think this can sustain इस ये जो झूठ है,
द झूठ can not sustain itself because सच तो सच है, जब कभी भी निकलता ही निकल निकल आता ही है, ठीक है।
है ना? हम्म।
लेकिन अगर आप मुझसे ये पूछें कि if we were to treat a country like a business, and would that country sustain? No. ठीक है।
हम्म।
Um, जब इंसान um, अपनी चादर, क्या कहते हैं, चादर के अंदर पाँव और चादर इतने पाँव फैलाए हुए हों, ठीक है, and the last government is a great example.
हम्म।
Shehbaz Sharif's government had the largest cabinet that anybody's ever seen.
हाँ।
He had more secretaries than everybody else. Okay. And uh, in fact, some of them are friends of mine, and they had the, क्या कहते हैं उसको, they had the गाड़ी and the and the घर and the and the झंडा, but they did not even have a portfolio.
wow,
They just sat there for one and a half years without any portfolios.
really? खुश करने के लिए, क्योंकि इलेक्शन आएंगे तो फिर,
तो फिर खुशी करते रहो भाई, तो फिर खुशी करते रहो।
है ना, यही होता है। क्योंकि इंटरिम गवर्नमेंट मैंने अक्सर नोटिस किया, और अभी एक और आने वाली है विच आई थिंक छः सात महीने चलेगी, क्योंकि अभी तो मर्दमशुमारी भी नहीं हुई।
हम्म
तो इंटरिम गवर्नमेंट चूंकि वो इतनी अकाउंटेबल नहीं होती, first of all you don't know these people, जो ज़्यादातर लोग आते हैं, जैसे मलिक महराज खालिद आए थे नाइन्टी फाइव में, nobody knew the guy, Moin Qureshi आए थे, नोबडी न्यू द गाय, तो वो ऐसी चीज़ें साइन करके निकल जाते, बिकॉज सीट तो उनके पास होती है, पावर तो होती है, वो ऐसी डीलें साइन करके कट लेते हैं और उनको एक सेफ पैसेज भी मिल जाता है।
हम्म
एंड देन आपको फिर पंद्रह बीस साल बाद पता चलता है कि यार फलाना ये चीज़ करके गया था।
हमें भी एक ज़माने में ऑफर हुई थी इंटरिम गवर्नमेंट में मिनिस्टर बनने की, चार सौ करोड़ पे साइन करना था।
माशाल्लाह, चार सौ करोड़ पे।
उन्होंने कहा था चार सौ करोड़ पे आप साइन कर दे, ज़्यादा पूछने की ज़रूरत नहीं, आप मिनिस्टर बनना चाह रहे हैं। मैंने कहा नहीं, ऐसी हरकतें हम करते नहीं हैं भाई, बड़ी मेहनत से नाम कमाया है, काफ़ी है। <laughs> जी।
हम्म,
<laughs>
सही। अच्छा, हमने डाइवर्सिटी को तो बिल्कुल ही झंडा बिल्कुल ग्रीन ही जा रहा है ना, वाइट पूरा गायब होता जा रहा है। What can we learn from the world, from those countries, from those societies who embrace diversity? हम खुद उन मुल्कों में जाना पसंद करते हैं जहाँ हमारी भी शनाख्त और हमारा भी उतना ही इनपुट लिया जाए या हमें एक्नॉलेज किया जाए, मगर वही चीज़ हम यहाँ देने को तैयार नहीं है। What can
मैं आपसे एक बड़ी सिंपल सवाल पूछता हूँ। जब आप लंदन में क्लब में लाइन पे लगते हैं और वो आपसे पूछता है कि आपकी नेशनैलिटी क्या है, तो आप क्या कहते हैं?
नो कुछ क्या, मतलब किस चीज़ में क्या कहते हैं?
आधे पाकिस्तानी when they go to London they stand in line, okay, जब वो बाउंसर पूछता है ना कि आप what's your nationality, they always say we are Indians.
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ, इंडियंस या ईरानी कहते हैं।
हाँ, उनको एग्जैक्टली क्यों डर लगता है पाकिस्तानी कहते हुए?
हाँ,
क्योंकि लाइन से निकाल के कहेंगे घर जाओ अपने।
हम्म
क्यों? तो आपने क्या इज्जत छोड़ी है दुनिया में?
हम्म
मैं सिर्फ सवाल पूछ रहा हूँ आपसे, ठीक है?
true true true, you right.
First thing. Second, ये अल्फाज जो हैं, the white and the green, the diversity, the this, the that, भाई okay, there are religious, different kind of religions living in all over the world in different countries, ठीक है?
Hmm
तो आपके पास कोई नया अनोखा कोई कोई लोग तो नहीं आ गए। इनफैक्ट जो बेचारे थे उनको तो आपने भगा दिया, ठीक है? The Jews have left, the Christians you क्या कहते हैं brought them down to to just cleaning the streets, sorry to say this, okay, कि एक मुल्क में in the twenty first century ad आ रहा है कि these jobs are for Christians only, excuse me, ठीक है?
hmm yeah yeah yeah
और जूस भाग गए, आपके जैन्स भाग गए, आपके हिंदूज भाग गए, तो सब तो भाग गए, ठीक है? तो आप जो जो क्या कहते हैं जिस इंडिपेंडेंस को लेके आए थे कि जी हमारे साथ इतना बुरा हो रहा है, तो आपने खुद क्या किया है?
hmm we became the oppressor.
Absolutely,
In fact, there was there used to be a very huge Baha'i community as well in Karachi, है ना?
absolutely, Absolutely.
Did you know Baha'i existed? Like तुम्हें पता है Baha'i religion क्या है? A lot of people don't even know.
देखो सिखा देखो सिखाओगे तो लोग को दिमाग खुलेगा, तो टॉलरेंस आएगी, तो लोग आगे बढ़ेंगे।
Hmm.
जब नहीं सिखाओगे, ठीक है, और जाहिल रखोगे बिरयानी के लिए, वोट के लिए, तो फिर यहीं रहेगी गेम, ठीक है?
Hmm. Hmm.
अगर सोल्यूशन हर चीज़ का यही है कि अगर जैसे क्या कहा उन्होंने, अगर जाना चाहते हैं तो लोग चले जाएं बाहर, मतलब कि आप इतना यूज टू हो गए हैं कि वो वहाँ से पैसे भेजेंगे ये रेमिटेंस वाले, कि you don't care कि वेदर आपका टैलेंट यहाँ रहे या ना रहे। How can you even think like that? It is a government's responsibility to make sure that you have human development. It is your responsibility to provide education. It's your responsibility to make sure कि those people come back and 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 serve the country.
Serve the country.
झंडे लगा देने से और लिख देने से कि you know इस परचम के साए तले हम सब एक हैं और आपको मुल्क की खिदमत करनी चाहिए, भाई लोग मुल्क की खिदमत कब तक करेंगे? और जो बेचारे आए भी हैं, मैं I know lot of professors, teachers, doctors, Who've come during Imran Khan's government also. A lot of people have come back.
Hmm.
कैसी उनकी ट्रीटमेंट हुई है? किसी को मार दिया गया है, um, किसी को भगा दिया गया है, ओके, किसी को रिलीजियस बेस पे कहा गया है कि ये इकोनॉमिस्ट काम नहीं कर सकता।
Yeah.
Which, I mean, which planet are you people living on?
I've heard Tania Idris जो थी, I'm sorry अगर मैं उनका लास्ट नेम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ, एड्रेस, जो गूगल छोड़ के आई थी, जो कि सैपम थी, उनको आईटी मिनिस्ट्री काम ही नहीं करने देती थी।
सोचो सोचो,
और एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ था इस्लामाबाद में, जहाँ पे हमारे भी एक दोस्त, उनका बहुत बड़ा स्टार्टअप है, नाम नहीं लेता, उनका भी वहाँ स्टॉल था। उन्होंने इमरान खान को बताया भी था, सॉरी पीटीआई के चेयरमैन को बताया भी था कि ये मेरा, हाँ सुलेमान, कासिम सुलेमान के अब्बू को बताया था कि ये मेरा है।
उसके अब्बा को बताया था जिसी, sorry,
तो और मैं वो देख रहा था, मैंने बोला तानिया नज़र नहीं आ रही, जो कि स्पेशल स्पेशली अपॉइंटेड जो हैं, क्या था सैपम का मतलब क्या था?
South Asia
ना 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 ना, सैपम था special assistant to prime minister.
prime minister.
हाँ, तो मैं वो नहीं नज़र आ रही। तो फिर I rang some people in Islamabad जो कि आईटी सेक्टर के ही हैं, तो उन्होंने बताया कि यार आईटी मिनिस्ट्री जो है, बिकॉज दे फील, वो सारे बाबे बैठे हैं, उन्होंने बोला यार ये अब ये लड़की है, ये गूगल से है, ये इसने तो सारा हमारा सफाया कर देना, तो उसको बिल्कुल कॉर्नर कर रहे हैं। इवेंचुअली she left.
So obviously, why would talent work for you or with you if you don't respect the talent? It's very, very important. ठीक है, 30 years of being a designer, 30 years of being Pakistan's ambassador एक तरीके से, going all over the world, doing shows, doing this. लोग अभी हैरान हो जाते हैं, आप पाकिस्तान से हैं? Wow, we didn't even know that people, नहीं, not even Hindu community के designers like you exist, these kind of clothes exist.
Pakistan में हिंदू कम्युनिटी है।
ठीक है, आपने अपने आप को किसी भी uh, क्या कहते हैं माशरे में एक पॉजिटिव इमेज नहीं दिखाई और आप पॉजिटिव इमेज ट्राई भी नहीं कर रहे दिखाना।
हम्म
That's a sad part of the situation.
हम्म हम्म
ठीक है, और हर चीज़ पे हम टिट फॉर टैट पे आ जाते हैं। A simple example of that would be, I mean, there are over 3 million Pakistanis living in Dubai.
हम्म
3 million is a very large number. ठीक है, um, wherever you, जहाँ पर डंडा है वहाँ आप सही बैठे हुए हैं। दुबई हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, कतर हो गया, ठीक है, जहाँ डंडा नहीं है वहाँ आपके दिमाग ख़राब हो जाते हैं।
हम्म
Okay, and you want to, you demand respect and equal rights in other countries, but do you give any respect and equal rights in your own country?
हम्म
That should be the question. ठीक है, सेकंड, हम ये नहीं कहेंगे कि Pakistanis are not bright. Pakistanis are brilliant, from filmmaking to design to uh, sports to, I mean, you name it.
yeah
Okay, कोई गूगल में काम कर रही है, कोई सर्न में काम कर रही है, किसी ने कोई कोई बैक्टीरिया निकाल लिया है, किसी ने, मतलब Pakistanis are brilliant at whatever they do.
हम्म या
The only thing you do is जब आपको उनका बाहर नाम सुनाई देता है कि वो फेमस बन गए, you just capitalize on them के कि ये तो पाकिस्तानी था भाई।
हाँ, अरे वो बॉक्सर आमिर खान को हम आज तक कैश कर रहे हैं भाई, वो वहाँ ब्रिटिश बॉर्न एंड ब्रेड है, वो वहाँ का है, ठीक।
अबे सोचो, जैन को जैन हो गया या I mean I mean तो
हाँ, जैन मलिक, पाक, कौन सा पाकिस्तानी जैन मलिक? <laughs> हाँ, नरगिस मवल वाला, नरगिस मवल वाला, हाँ हाँ।
वही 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 वही। तो अब वो एंड चीज़ पारसी, अगर वो यही यहाँ हो रहा होता तो शायद आप उसको उसको लिफ्ट भी ना कराते।
Yeah, she is not just Parsi, she is also
Thank you. So question is कि you must learn, understand the sense of nationalism first.
hmm
ठीक है, unless and until you don't have a sense of nationalism. अब किसी ने उस दिन आपने मुझे एक अल्फाज इस्तेमाल किया माइनॉरिटी, बड़ा इंटरेस्टिंग अल्फाज है, तो मैं आपसे इसमें सवाल पूछ लेता हूँ। So overnight we became minorities and you became the majority. So we've lived here for 1100 years and you've just arrived. So who's more loyal to this land?
Of course जो पुराना है।
बात खत्म हो गई। ठीक है, अब मेजॉरिटी अगर आ गई तो ठीक है, वो आ गई। That doesn't mean कि you you crush the entire contribution उससे पहले कि भाई ये जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, ये धंधे, ये जो कुछ भी था, ठीक है, that is a contribution of the people who already living on this land.
Hmm
You can't deny that contribution, first of all.
hmm
Second, arrogance. You can't be arrogant. Okay? आपने क्या किया, आपने जो एजुकेशन दी है, हिस्ट्री की एजुकेशन दी है, ठीक है ना, वो अगर आप पढ़ते हैं नाइन्थ या टेंथ क्लास वाली हिस्ट्री और फिर वो मुगल पे आ जाती है और बीच के पाँच सौ मिसिंग है, ठीक है, उसके बाद की जो हिस्ट्री है उसमें आपने आज तक किसी को ये नहीं पढ़ाया कि excuse me, the Mister Moses is the क्या कहते हैं, father of architecture of Karachi and Jewish, सारी बिल्डिंग उन्होंने बनाई हुई है मोजेस सिमोको ने।
सात सौ बारह से शुरू होती है। या या हम्म हम्म
तो इस टाइप की बहुत सारी बातें, कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं लोगों की, ठीक है। वो इब्ने कासिम जिसका कोई वास्ता नहीं हमसे भाई, वो सत्रह साल का लड़का आया था लुटेरा टाइप का, वो यहाँ पहुँचा ही नहीं, वो तुमने उसके उसके नाम पे पार्क पार्क बना दिया, ठीक है। पार्क के नीचे जाओ तो बेचारे हिंदू की प्लेट लगी हुई है कि उन्होंने बेचारे ने पैसे दिए थे वहाँ पर, तो और क्या, जाके देख लो उसकी प्लेट लगी हुई बंदे की, ठीक है।
ये बाग़ इब्ने कासिम में रियली?
कहने का मतलब ये नहीं है, कहने का मतलब ये है कि इफ यू क्या कहते हैं, give your history right, you become humble.
या
बड़ा ज़रूरी है लोगों को समझाना कि यार हम यहाँ से आए थे, ये सफ़र था हमारा और यहाँ हम पहुँचे, ठीक है, और इन इन लोगों ने हमारी कंट्रीब्यूशन या मदद की।
हम्म
अगर आप उस हिस्ट्री को क्या कहते हैं बीच में से काट के उसको आ, हिंदू और मुस्लिम या मुसलमान और रेस्ट बना दें तो वो हिस्ट्री आपकी ख़त्म हो चुकी है।
हम्म और हिस्ट्री हमेशा शेयर्ड होती है।
There is no history then. Absolutely. Okay, you can never move forward, okay, if you can not look at your background first and realize what you've learned from that mistake.
Hmm
Last example यही, जब ब्रिटिश जो थ्रोन स्टार्ट हुआ है 1076 से, तो नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट थी, he was a French, William the Conqueror,
हाँ हम्म
बिल्कुल
वो फ्रेंच बादशाह था, फिर ब्रिटिश स्टार्ट हुआ।
हम्म
ठीक है।
तो उन्होंने अभी तक ये बताया उसके बाद।
अब अगर हम आते जाते हैं, हम कहते हैं, मैं कहता हूँ कि आई मीन काफ़ी लोग कहते हैं ठीक है the British were this, the British were that, colonial boys था। भाई शुक्र करो कि वो तुम्हें ये इतना सारा architecture दे गए, ये पूरा शहर बना के दे गए, सब कुछ दे गए, होटल क्या कहते हैं, पूरा पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, घर बने हुए, पोर्ट सिस्टम, सब कुछ दे गए।
रेल रेलवे दे गए, कनाल सिस्टम दे गए, इरिगेशन दे गए।
आपको तो पक्की पकाई रोटी मिली है, ठीक है।
हाँ।
लॉज, सब कुछ। अगर ये सब कुछ आज ना होते तो सोचो क्या हालत होती भाई, हम सोमालिया होते।
हम सोमाली होते हैं। ये जो पटरी है ना, ये जो डॉकयार्ड पे जाती है, if you trace that पटरी ऑल द वे बैक, ये खेवड़ा माइंस तक जाती हैं।
I am sure.
और वो वहाँ से पता नहीं 1830 में आके लाइमस्टोन की वर्किंग करके रूट बना के पटरी बिछा के ले गए थे सारा। और बलूचिस्तान में भी कहाँ कहाँ पटरियाँ, हमने उन इलाकों के नाम भी नहीं सुने हुए।
तो सोचो वो इंफ्रास्ट्रक्चर, इतना अमेजिंग इंफ्रास्ट्रक्चर आपको मिला है, जो कि वो जिसमें इंडिया को कहते हैं the largest railway system in the world, right?
या
तो इतना बड़ा अगर इंफ्रास्ट्रक्चर आपको मिला तो आपको उस इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे लेके जाना चाहिए था, आपको उस इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट करना चाहिए था, ठीक है।
हम्म
आपने बड़ी कन्वीनियंटली जो आपको उस वक्त पॉलिटिकली समझ आया वो आपने किया for a short term.
हम्म
No societies और no countries will survive on short term planning, ठीक है। एक ज़माना था, आई रिमेंबर एटीज़ और नाइन्टीज़ में तो दस साल का प्लान आता था, पाँच साल का प्लान आता था।
या
फिर आया कि जी दुबई बनेगा पाकिस्तान, ठीक है। फिर आया जी वो को, कोई आ गया जी सऊदी बनेगा पाकिस्तान, फिर आ गया कोई जी टर्की बनेगा पाकिस्तान, फिर आ गया कोई अपनी रियासत लेके, ठीक है। तो भाई पहले पाकिस्तानी तो बन जाओ, फिर बाकी कर लेना, पासपोर्ट ले लेना जाके जहाँ लेने।
अब ये वाला मसला ना, हम एक कंसिस्टेंट नेशनल आइडेंटिटी क्राइसिस में है।
हम्म
हम हर दस साल बाद कुछ और हो जाते हैं ना, हमारी उनसे आंखें मिलती हैं, आंखों का कलर ना, खाने ना, हमारे रीत रिवाज कुछ नहीं।
हम्म
हमारा जो कुछ है इस ज़मीन से है, वो हम मानने को तैयार नहीं। पचास डॉलर का डीएनए टेस्ट आता है, सब रमेश सुरेश निकलेंगे अगर देखें तो, लेकिन लेकिन मानने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल। हम्म
वो जोड़ते हैं अपना उनके साथ जो कहते हैं भाई किधर आए हो, उधर ही रहो, इधर कहाँ आ रहे हो।
हम्म
तो ये बड़ा बहुत वो नाइंसाफ़ी करते हैं।
नहीं, नाइंसाफी नहीं है। देखो, this is where you say amalgamation of culture, ठीक है।
हम्म।
Let me ask you a very simple question. एक लड़की शादी पे लाल लिबास पहनती है ना, एक हिंदू लड़की शादी पे कौन सा लिबास पहनती है? लाल।
लाल पहनती है,
एक सऊदी लड़की कौन से कलर का लिबास पहनती है?
सफ़ेद,
थैंक यू. एक अफगानी लड़की कौन से कलर का लिबास पहनती है?
सफ़ेद, हरा,
हरा, ठीक है, थैंक यू. जॉर्डन, लेबनान, सारे मुल्क, कतर, कौन से कलर का लिबास पहनते हैं?
वाइट,
थैंक यू. क्यों? Because they are all British, French inspired, ठीक है, लेबनान फ्रेंच इंस्पायर्ड।
राइट, ये
जिस जिसका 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 अपना रीजन है, ठीक है, वो रीजन से इंस्पायर्ड होके वो ट्रेडिशंस और वैल्यूज नीचे आती हैं, ठीक है। आपका हल्दी से, मायूं से, रंग से, इन चीज़ों से कोई वास्ता नहीं है। These are all Hindu things, okay.
हम्म
I mean आपके पास तो छुआरे थे भाई, वो छुआरे खाओ और शादी कराओ, घर जाओ।
गाने शादियों पे तुम मुझे बताओ कौन से गाने चलते हैं शादियों पे? पाकिस्तानी गाने चलते हैं।
बॉलीवुड
फिर एंट्री किस पे है? और वो जो एंट्रियां बढ़ती जा रही हैं अब शादी पे, कोई घोड़े पे आता है और कोई गधे पे सवार, ये सब क्या है?
हाँ,
Thank you.
हाँ, हाँ।
हेलीकॉप्टर में भी आ रहे हैं, ठीक है ना, ये सब क्या है? ये पाकिस्तानी चीज़ें हैं। फिर बात खत्म हो गई। So try to appreciate, try to learn, try to amalgamate and understand cultures, okay, and try to move forward from this bullshit. You can not keep on asking कि जी आम कहाँ से आया है, ठीक है ना, खाओ और आगे निकलो।
<laughs> अच्छा, design की थोड़ी history बताएं। <laughs> Design, how it helps inspiring individuals and nations collectively.
क्या कहते हैं, without clothes the emperor would be naked.
हाँ।
तो ये यही कहा, यही कहावत है ना। हम बहुत आ, क्या कहते हैं, इस this this is a strange country to live in that way, ठीक है।
हम्म,
The power of design और the power of cloth, fashion नहीं कहूँगा, कपड़ों का जो पावर है दुनिया में वो किसी चीज़ का पावर नहीं है, ठीक है।
हम्म,
लाइक गांधी वंस सेड, जैसा देश वैसा भेस, ठीक है।
हाँ,
कि अगर जब, और a good example would be कि is the Awami suit. Why did Mr. Bhutto do the Awami suit?
ताकि अवाम फील करे रिलेटेबिलिटी
Mm-hmm.
कि मैं भी आपके जैसा ही हूँ, मैं I am not like God sent, I am one of yours.
When Mr. Bhutto got inspired by communist China and Mao and saw that grey outfit that Mao made, और Mao ने सबको उनको मना कर दिया कि तुम ये चाइनीज चोंगसैम और ये सब कुछ नहीं पहनोगे, and women and men wore the same grey outfit साइकिलों के ऊपर, वो ज़माना कम्युनिस्ट कम्युनिस्ट चाइना।
हाँ, okay. हम्म, हम्म, हम्म,
दो चीज़ें भुट्टो साहब बॉट फ्रॉम there, ठीक है। The concept के मैं अगर इन सबको, because ये जो पाकिस्तान में जो आए हैं लोग इंडिया से 535 प्रिंसिपैलिटीज से, जिनकी पगड़ियाँ, उनके लिबास और सब कुछ अलग अलग थे, कि मैं भी इनको माओ की तरह एक ही डब्बे में बंद करके, ये अंडरस्टूड क्या कहते हैं, the power of uniformization, propaganda.
hmm, propaganda.
So he put them under. Awami suit became a new fashion, ठीक है। और जो शेरवानी पहनता था, जो गरारा पहनता था, जो अचकन पहनता था, जो पटका पहनता था, जो पगड़ी पहनता था, वो सब कुछ ख़त्म हो गया, ठीक है।
हम्म,
Look at the power of that. At the same time he also came up with, एक अगर याद होगा भुट्टो साहब नेहरू जैकेट पहनते थे एक, जिस पे यहाँ काम हुआ हुआ था, तो वो भी माओ पहनता था, वो फेमस नहीं हुआ, ठीक है।
हम्म,
शेरवानी शेरवानी ही रही। सेम वे जैसे आपके पास एक मिलिट्री में यूनिफॉर्म होता है, आर्मी में यूनिफॉर्म होता है, या होटल में यूनिफॉर्म होता है, स्कूल में यूनिफॉर्म होता है, तो वो यूनिफॉर्म क्यों बनाया जाता है? The power of uniformization, the power of making you all look alike, and the power of one voice
and one thought.
and one thought. That's the power of a garment.
Hmm,
This something that you must understand. ठीक है।
हम्म,
सेकेंडली, हम इस मुल्क में हर चीज़ मैं समझता हूँ जो कि दिल को भाए, जिसमें खुशी हो, जिसमें फिर वो म्यूज़िक हो, डांस हो, कपड़े हों, हम उसको झुटका देते हैं। क्यों? ओ जी ये तो मरासी है, ओ जी ये तो ऐसा है, ठीक है।
हाँ।
जबकि प्री पार्टीशन आपके पास सब कुछ था, drama, plays, art, cinema, culture, सब कुछ आपके पास था। आपके पास वो कसिनो भी बनने जा रहा था, वो बिल्डिंग रेडी थी, ठीक है।
हम्म। हम्म। हाँ।
और भुट्टो साहब को फिर you know रिलीजन याद आ गया।
हम्म।
तो एक सोसाइटी जो यूं अपवर्ड जा रही है, which is considered as probably one of the most dynamic countries in the world, Muslim countries in the world, okay, जहाँ जैकी कैनेडी आके कह रही है कि जी great people to fly with, okay, उसको आपने great people to die with कर दिया।
हम्म।
<laughs>
<laughs>
हाँ, I am not kidding.
हाँ,
अगर साची एंड साची किताब खोलो, you know when you open the Saatchi and Saatchi, इतनी मोटी उसकी जो कॉफी टेबल की किताब है, उसको यूं खोलो, first thing he says, the the best slogan we ever came for an airline was great people to fly with, PIA.
yeah. Hmm. Wow.
Okay. And then now we are great people to die with.
<laughs> That's just so sad.
I'll, I'll give you a future plan.
हाँ, sure.
अगर कोई मुझसे ये पूछे कि फ्यूचर क्या है, देखो फ्यूचर फ्यूचर वही है कि जहाँ पर लॉज और um, क्या कहते हैं, वे ऑफ लिविंग, लाइफस्टाइल, सब कुछ बनाया जाए लोगों की खुशी के लिए, कि लोग क्या चाहते हैं, पूछ के तो देखो कि लोग क्या चाहते हैं, ठीक है।
Hmm. Hmm.
सक्सेसफुली जो भी हमारी गवर्नमेंट्स आई हैं in the last seventy five years, किसी ने ये नहीं पूछा कि लोगों को क्या चाहिए। And I think that's a very very important answer to give.
Hmm.
इस पर बड़ी ईजी स्टडी है। फ्रैंको, स्पेन, जब फ्रैंको की डेथ हुई I think in the nineteen sixties और सेवेंटीज़, तो स्पेन ने अपना पूरा कॉन्स्टिट्यूशन चेंज कर दिया। And the constitution was to benefit the people of Spain, period.
Hmm.
ठीक है। तो जब तक आप um, क्या कहते हैं, पुराने ड्रैकोनियन लॉज और uh, वो लॉज जो कि बनाए गए थे for the British to come and sit on the top, ठीक है ना, and the brown to go and find his justice in the courts, जब तक आप इस चीज़ें इस टाइप की चीज़ें ख़त्म नहीं करेंगे और सिर्फ और सिर्फ ये पूछेंगे सवाल क्या लोगों को क्या चाहिए, only then you will move forward, ठीक है।
Hmm. Hmm. Hmm.
Otherwise there is no chance in hell, no chance. आपके पास आ, आ, क्या कहते हैं, कोई पॉजिटिव इंडिकेटर्स नहीं है, ठीक है। आपके पास देयर इज़ अ वेरी क्या कहते हैं, heavy presence of religion, okay, on everyday life, ठीक है, जो कि um, क्या कहते हैं, आपकी बिजनेस डिसीजन को भी अफेक्ट करता है और एक मुल्क कैसे चलना चाहिए उसको भी अफेक्ट करता है।
Hmm.
Then you got too many political क्या कहते हैं external forces that come in and that hampers how the country should be run.
hmm Hmm
Okay, it's a, a great line that uh, someone said, कि um, they want me to become a prime minister with all the responsibility, but with no powers.
Hmm
Okay, so I can become the prime minister and be the fall guy also, but I have no powers to make a decision.
hmm Hmm hmm
So how would you expect something like that to run as a country which in today's day and age, which only be seen as a business?
हम्म
धंधा कि ये how what how can you move forward?
हम्म। और जो आपने बात की कि लोगों से कभी पूछा नहीं और हमेशा बस बताया गया कि भाई आज से हम ये हैं और आज से हम ये हैं।
बिल्कुल
मैं I have this interesting not just just this theory not just interesting कि हम so this is who we were before Zia ul Haq. यहाँ पे कैबरेज भी थे हर किस्म की you know different life थी बहुत बहुत डिफरेंट था ठीक है?
normal, like a normal life. Yeah.
And then post Zia the country that we live in now
Actually, not post Zia. Mr. Bhutto and then Zia.
हाँ एग्जैक्टली
Bhutto Saab is to blame for this debacle.
हाँ बट वो बड़ा उनको क्लीन चिट मिली हुई है कि वो आ, सियासी शहीद के अंदर जो है ना कारपेट के नीचे डाला हुआ है हालांकि he was the one who started basically और आ, फिर बाकी लोगों ने उसको इनकैश किया।
Hmm.
So we had this Pakistan before and then what we have now ठीक है? तो क्लियरली हमने <clears throat> ये तो आ,
आप आपने रिग्रेस किया है, आप आगे नहीं गए।
हाँ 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 ऑफ कोर्स रिग्रेस किया है। तो हमारे पास एक पूरा सैम्पल मौजूद है कि We have the power कि हमने 360 एप्लीकेशन की आइडियोलॉजी की वो आपकी किताबों में भी डाला आपके ड्रामों में भी फिल्मों में भी कल्चर भी ख़त्म किया सब कुछ किया कि हमने इस सोसाइटी को जिसकी ये तस्वीरें हैं जहाँ पे ये हो रहा था वो अब ये बन गई है।
Mm-hmm.
So clearly we know how to change ठीक है?
We do.
और हमारे पास लिविंग एग्जाम्पल हमने पूरा मुल्क उठा के 180 डिग्री कर दिया राइट सो अब हम यही फॉर्मूला अगर अपनाएं आज से और इसमें <clears throat> इस तरह की कोहिसिव और डाइवर्सिटी इंक्लूसिव तामीराती तालीम IT sector ये सारी इस, इतनी भर दें कि ड्रामों में भी यही आ रहा है और हमारे uh, जैसे स्टार्टअप से रिलेटेड वो इंडिया की एक सीरीज़ बड़ी फेमस और 2013 में बनाई थी तो उससे लोग इतना इंस्पायर हुए कि आज इंडिया देख लें फिर स्टार्टअप स्टार्टअप कर रहा है।
बिल्कुल। तुमने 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 शार्क टैंक इंडिया देखा है?
हाँ एग्जैक्टली क्या क्या आइडियाज़ आता है उसमें।
वाओ, क्या आइडियाज हैं इन बच्चों के यार, अनबिलीवेबल।
<clears throat> तो हम अगर उसको इतना इन्फ्यूज़ करें और 25 साल बाद फिर हमारे पास अगर ये पॉपुलेशन हो जाए तो अच्छा नहीं है हमारे लिए।
आई थिंक अगर हम करना चाहें तो हम ये चेंज जो है अगले पाँच सालों में ला सकते हैं। I don't think it's such a big deal at all.
हाँ।
दिमाग खोलने की ज़रूरत है, छोटा सोचने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
ठीक है, एक सिंपल देखो, कोई भी मुल्क जो है वो आइसोलेटेड सर्वाइव नहीं कर सकता।
हम्म।
आप इंसिस्ट करते हैं कि पाकिस्तान को आप आइसोलेट कर रहे हैं, क्यों आइसोलेट कर रहे हैं?
हम्म।
टूरिज्म क्यों नहीं आता? क्यों नहीं आता? मीन ऐसी क्या बात है कि टूरिज्म नहीं आता? ठीक है, it has nothing to do with bars and cabarets.
हम्म।
ठीक है, you don't want people to come.
हम्म।
ठीक है, आपने इतना आइसोलेट कर दिया है कि दुनिया कहाँ से कहाँ निकल गई है। अगर लड़की रोड पे खड़ी भी हो तो ऐसे देख रहे हो कि कोई मिस्र का अजूबा आ गया यार, हमें कोई लड़की नहीं देखी, टीवी पे देख लो, फ़ोन पे देख लो, ठीक है ना।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये जो आइसोलेशन आपने पैदा कर दी है, ठीक है ना, और स्टूपिड किस्म की बातें, वो जीन्स अलाउ नहीं है, कोई कभी कोई स्टूपिड किस्म की बात कि जी जीन्स अलाउ नहीं है कॉलेजेस में, लंबे बाल अलाउ नहीं है, ये अलाउ नहीं है, और रॉक बैंड अलाउ नहीं है।
हम्म।
I mean यार दूर बैठे हैं, I mean stupid किस्म की बातें आजकल के, सोचो तो कहाँ से आप आगे बढ़ोगे?
और लड़का और लड़की पाँच फीट दूर बैठेंगे, मतलब वाइस चांसलर ही बैठ के ये सोच रहा है सारा दिन।
Because आप वो सुबह उठ रहे, ये वो वाला हिसाब है कि सुबह उठो और नौकर आए और कहे जी पानी नहीं है, टैंकर वाले को फ़ोन करें, आज गैस नहीं आ गई आ रही, सिलेंडर मंगवा लो, ठीक है, अभी उसी से नहीं निकल रहे भाई, राइट, तो आगे कैसे सोचोगे?
हाँ। <laughs> हम्म।
ठीक है, दूसरी बात ये कि आप कहते हो कि जी फिल्म बनाओ, let's take an interesting topic here. आप कहते हो एक फिल्म बनाओ, आप एक डायरेक्टर फिल्म इस मुल्क में बना सकता है जो वो अपने टाइप की बनाना चाहे, ठीक है, आप उसको सेंसर में चॉप करके एटीज़ और सेवेंटीज़ टाइप के कोई सेंसर में उसको चॉप करके कोई बुढ़ा उधर बैठा हुआ है जैसे कोई अकल ही नहीं है कि दुनिया कहाँ से निकल गई, फिर आप कहते हो जी इंडिया की फिल्म ज़्यादा अच्छी है और आप कम्पीट नहीं कर सक रहे।
हम्म।
भाई बात इंडिया की नहीं है, ठीक है ना, आप चांस ही नहीं देते पाकिस्तान में किसी चीज़ को।
हम्म।
अगर वो चीज़ आती है तो आप कोई कोई इसमें से अजीब किस्म का कीड़ा निकाल देते हो। Live and let live, stop thinking so small. मैं तो हमेशा इस बात पे हैरान होता हूँ कि यार ये इतने बड़े बड़े लोग हैं, इतने बड़े बड़े ओहदों पे, ठीक है, दुनिया घूमते हैं, ठीक है, दुबई के एयरपोर्ट के चक्कर लगाते हैं, अपनी दुबई की ड्यूटी फ्री की शॉपिंग लेके आते हैं, और जब इस इस हवानियत वाले एयरपोर्ट पे उतरते हैं या डिप्रेसिंग लाइटों के साथ, और जब वो शाहराह फैसल पे जब टर्न मारो, वो गंदी सी बिल्डिंग है सामने, और और जुनैद बंगाली का जादू, बिल्कुल।
हम्म। हाँ। और सामने जुनैद बंगाली और वो खटमल का you know इस तरह
तो यार इनको कोई एहसास वहसास नहीं होता कि यार थोड़ा हम भी ठीक कर लें?
कि वेलकमिंग नोट। अच्छा, आप एयरपोर्ट से जब वो पार्किंग वाले को पैसे देके निकलते ना, तो उल्टे हाथ पे जो पहला सिग्नल आता है, उल्टे हाथ पे लिखा है कराची सिटी ऑफ पीस, और उसके साथ आठ से दस रेंजर्स की गाड़ियां खड़ी होती हैं।
हाँ, हम्म, क्या इंप्रेशन दे रहे हो?
हाँ, या तो ये सही है, ये सही है।
मतलब ऑप्टिक्स ही आउट है, ऑप्टिक्स ही आउट है।
हाँ।
अभी हम एक्सपो हो रहा था, पाकिस्तान एक्सपो, जो कि काफ़ी बड़ा होता है, टेक्सटाइल का फेयर है ये वो। I mean it was taking us two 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 and half hours just an exhibitor कि हम एक्सपो के अंदर जा सकें, ठीक है। तो मैंने मैंने इसका वीडियो भी बनाया था एक, मैंने उसमें किसी को कहा, मैंने कहा यार जो गोर, अच्छा हम गाड़ी में बैठे हुए नवाबों की तरह वेट कर रहे हैं कि जी अच्छा सिंगल दरवाज़ा खोला हुआ है, सिंगल सिक्योरिटी, एक्सपो के आठ दरवाजे हैं, ठीक है, लिटरली मजाक नहीं कर रहा, गोरे गाड़ियों में से उतर उतर के वॉक करके भी अंदर जा रहे थे, ठीक है, because गोरा are all about timing and time पे पहुंचना है, ये होना है, डील होनी है, ये होना है, वो होना है।
हाँ। हाँ। हाँ।
अब पाकिस्तानी को परवाह ही नहीं है। मैं गेट पे गया हूँ, मैं बंदे को कहा, मैंने कहा भाई ये एक्सपो पाकिस्तान हो रहा है, पाँच सौ गोरा आया हुआ है, तुम दरवाजे खोलोगे तो लोग अंदर जाएंगे।
हाँ।
सर हमारे तो ऑर्डर ही नहीं है। तो मैंने कहा फिर इतनी एजेंसियां खड़ी क्यों हुई हैं यहाँ पर, अगर तुम्हें दो दो घंटे लगेंगे सिर्फ गाड़ी को अंदर जाने के लिए,
वो तो और हैजर्ड है बल्कि, क्योंकि वो एक्सपोज्ड है ना बाहर।
वो बाहर एक्सपोज्ड है।
हाँ।
मतलब we have no sense of optics, why would you Sorry to say this, but why would you shut down Islamabad for two days just because some Chinese FM has arrived?
हाँ, एग्जैक्टली।
तो आप ऑप्टिक्स दुनिया को ये दिखा रहे हो कि कि हमारी हमारे पास सिक्योरिटी इशू है in the capital that we are giving kids two day holiday.
हाँ,
मतलब आपके पास कोई प्रायोरिटी नहीं है, एजुकेशन प्रायोरिटी नहीं है, आप दो दो दिन की छुट्टी दे रहे हो कि चाइनीज बंदा आ रहा है।
सोचें चाइनीज एक मोहल्ला भी ना बंद करे हमारे लिए।
सोचें को, कोई, कोई दुनिया का कोई बंदा एक मोहल्ला नहीं आपके लिए बंद करने वाला यार, जिस भी आप हरकतें करते हो स्टूपिड किस्म की, ये क्या क्या हरकत है ये? मतलब आप ऑप्टिक्स क्या दिखा रहे हो?
अच्छा, हमारे यहाँ लोग बेचारे चूँकि ज़्यादातर लोगों को एक्सपोजर ही नहीं है, जब भी हर साल पीएसएल होता है तो ये जो गोरे प्लेयर्स आते हैं साथ में आठ दस कमांडो के साथ तस्वीर होती है, तो नीचे लोग कहते हैं वाह माशाल्लाह ये होती है सिक्योरिटी।
हम्म। तुम हालत देखो वो,
अरे भाई दुनिया, de Villiers, not AB de Villiers, South Africa का जो बॉलर था 96 के वर्ल्ड कप में, घोड़ा गाड़ी में बैठ के बर्न्स रोड पे खाना खाने गया था।
या
उसकी पिंडी के बाजार की तस्वीर, राजा बाजार की तस्वीर है उसकी। ग्राम हिक जो है बर्न्स रोड पे घूमता था, ठीक है। दुनिया में हर जगह ऐसे ही होता है। और वहाँ पे कोई किला नुमा नहीं बना होता कि मैच देखना, स्टेडियम के अंदर जाना एक इतना बड़ा कष्ट नहीं होता। मैं अच्छा, मैं वो लॉर्ड्स में वो मैच था उसका, इंडिया और इंग्लैंड का, मैं कोहली की बैटिंग देखनी थी, तो बेगम ने बोला कि अच्छा मैं सुबह लंच वंच बना के दूंगी। मैंने है कौन सा लंच? कह रही है भाई पिकनिक। मैं तो रोकेंगे नहीं। कह रही दिमाग से ये क्या? मतलब तो खाना पीना वो नहीं करते कि अंदर से खरीदो। कह रही कैपरी सिनेमा थोड़ी है, वहाँ तो लोग एंजॉय करते हैं।
सही कह रही हैं वो।
तो मैं, आप यकीन करें, मैं फिर भी डरता रहा। उससे मुझे इतने सारे जिंजर एल, कोक, ये वो सैंडविच, हॉट डॉग सब बना के दिया, पूरा बैग। मैं लगा सिक्योरिटी वाला रोक लेगा। उससे लिटरली सिक्योरिटी वाले ने बैग खुलवाया कि कोई उल्टा सीधा झंडा तो नहीं है, कोई पता आईएसएस का ही मैं लाए लाया खुल खुल के लगा दिया।
नहीं,
उसने जाने दिया। मेरा दिमाग कंप्यूट ही नहीं कर पाया कि मैं घर का खाना लेके जा रहा हूँ और इनको फिक्र ही नहीं है कि यार हमारे धंधा नहीं होगा।
my dear, that's called civilized societies. Got it? <laughs> Civilized.
तो ये लोगों को पता ही नहीं है कि भाई ये बहुत गलत चीज़ है कि आठ कमांडो खड़े हैं आप एक एक फुटबॉल एक क्रिकेट प्लेयर के साथ।
देखो ये देखो पता लोगों को सब कुछ है। क्या वो यही पाकिस्तानी क्या दुबई नहीं जाता, लंदन नहीं जाता, अबू धाबी नहीं जाता, जद्दा नहीं जाता, सऊदी अरेबिया नहीं जाता, बहुत सारे मुल्कों में जाता है, ठीक है। तो वहाँ ये सारी चीज़ें ठीक क्यों हो जाती हैं और यहाँ आके सारे बादशाह क्यों बन जाते हैं? कचरा फेंकना शुरू कर देते हैं, एयरपोर्ट पे सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं, ओके, वही चूँ चूँ टाँ टाँ हॉर्न बजा रहे हैं। क्यों ये जंगली पना क्यों हो जाता है यहाँ पर? क्यों हो जाता है?
अकाउंटेबिलिटी नहीं है।
नहीं, बिकॉज आपने ये माहौल पैदा किया है और प्लस आपने ओके सक्सेसफुली क्या कहते हैं, जो इज्जत होनी चाहिए, जो लॉ की इज्जत होनी चाहिए, जो ट्रैफिक वाले की इज्जत होनी चाहिए, जो परसों जो वीडियो आया वो बंदे मार रहे हैं उस बेचारे आदमी को, यार वो गलत, आई मीन क्या है ये?
हाँ हाँ हाँ, वो गार्ड वो लाहौर में,
मतलब क्या तमीज़ है ये? जब सिग्नल खुलेगा तो भाई सब चलेंगे, सबकी गाड़ियां खड़ी हुई हैं, आप पीछे से हॉर्न बजाना शुरू कर देते हैं। तो आपने क्या सिखाया है in 75 years?
बिल्कुल ऐसे।
I keep on asking the same question कि आपने क्या सिखाया है और ये आपने क्या एटीट्यूड सिखा दिया है सबको कि जी मेरे भी कॉन्टैक्ट्स हैं,
हाँ,
एयरपोर्ट मेरे हर कोई अपने आप को बादशाह समझ रहा है, मतलब there is no rule of law. जैसे लाइन में लगो, जैसे बाकी लोग करते हैं अपनी चीज़ें। All of this has to stop.
Feels like an occupied territory.
It feels like an occupied Palestinian or some weird territory.
हम्म।
ठीक है कि वो आप आराम से लाइन में लगे हुए हैं, वहां से वो वीआईपी कल्चर, भाई क्यों?
कोई यहाँ से, हाँ,
It should be same for everybody.
VIP दरवाज़ा है बाकायदा, अलग दरवाज़ा है।
Exactly. ये जो आपने हरकतें पैदा की हैं, ठीक है जी, this is what you call slippages.
हम्म।
ये जब ये हरकतें जब आप करते हैं तो फिर दूसरे रास्ते खुलना शुरू हो जाते हैं। फिर हर कोई वीआईपी बनना चाहता है, हर कोई ये बनना चाहता है, हर कोई ये बनना चाहता है।
ज़ाहिर है।
ठीक है, जहां आप सबको एक पेज पे रखते हैं, अवाम को और बड़ों को भी। खाकान अब्बासी साहब की चेकिंग हो रही थी ना जब वो उतरे थे as a prime minister in America और wherever he went, that's the way it should be.
हाँ। हम्म। hmm. New York में।
New York में, ठीक है, that's the way it should be.
हम्म। हम्म।
आप जब ये हरकतें करते हैं, you undermine the authority basically कि we are above the law.
हम्म। हम्म।
And जब वो पंडोरा खुलता है तो फिर वो लोगों का दिमाग और ख़राब हो जाता है।
और फिर लोग फिर यही कहते हैं ना कि भाई वो भी तो जा रहा है।
मैं I give you simple example. So मुझे एक बहुत ही बुरी आदत है, वो ये है कि मैं जब भी एयरपोर्ट पे उतरता हूँ, मैं कोई ऐसा प्रोटोकॉल शोटोकॉल नहीं करता। मैं लाइन में आराम से खड़ा होता हूँ।
हम्म।
मुझे तेज़ चलने की आदत है, मुझे पता है मैं नंबर टू या नंबर वन पहुँच ही जाऊँगा इमिग्रेशन पे, ठीक है।
हाँ, हाँ।
और अमूमन हर फ्लाइट पे कोई ना कोई दोस्त तो मिल ही जाते हैं। मुझे कोई पचास दफ़ा कहा गया आ जा हमारे साथ, मैं कहता हूँ नहीं, आ जा यार, निकल जाते हैं।
हम्म।
मैं कहा नो, I like this.
हम्म।
सामान बेटा तेरा भी उसी टाइम पे आएगा जब मेरा आएगा, ज़्यादा फ्री होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
सीधी बात है,
और ये प्रोटोकॉल दिखा रहे हो और ये सारे तमाशे कर रहे हो, और आराम से एक शरीफ आदमी की तरह निकलो। Why have we become arrogant? Why can't we be normal, humble like other countries? ठीक है, आप हमेशा ये बात कहते हैं कि आम, कि इंडिया आगे निकल गया, इंडिया कभी देखा इंडियन से मिले हो तुम्हें एरोगेंस नजर आती है?
बहुत सादा होता है,
क्यों? तुम्हें तो पता भी नहीं चलेगा वो कितने करोड़ का मालिक है,
ऐसा ही है। वो झुनझुनवाला की तस्वीर अगर आप ये ज़रा स्क्रीन पे लगाएं, इनके कपड़े देखें, कहीं से लग रहा है कि he, he was worth thousands of crores, thousands of crores.
crore. Exactly, ये आपने खुद पैदा किया ये सिस्टम, ठीक है। और सिस्टम को ख़त्म करने के लिए you have to become systematically right कि no one is above the law, ठीक है।
Hmm.
The the police is not the dog of the politicians, and everybody everybody is in their own domain doing their job for a collective country to move forward.
Hmm. Hmm. Hmm.
Otherwise जो आपके एक्सपेंस हैं अभी, क्या आपके इतने एक्सपेंस हैं? आप वहाँ कहते हैं कि जी हमारे पास खाने को पैसा नहीं है, वहाँ बिलियंस ऑफ रुपीज़ की गाड़ियाँ ऑर्डर कर देते हैं।
हम्म।
वहाँ आप कहते हैं कि जी हमारे पास फिफ्टी परसेंट बेसिक एजुकेशन नहीं है, आपने अभी इक्कीस यूनिवर्सिटियाँ अनाउंस कर दी हैं प्राइवेट। भाई जब बेसिक एजुकेशन ही नहीं है तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी क्या कर रही है?
हाँ।
ठीक है, जो भी आप बिल लेके आते हैं या जो भी आप लेके आते हैं उससे अवाम का तो कोई ताल्लुक ही नहीं है। It's just benefiting you, benefiting you, benefiting you और योर फ्रेंड्स।
और your friends. हम्म।
तो बेटा जब चादर फाड़ते हुए जाओगे तो एंड में तो चादर के तो चुथड़ी निकलने हैं ना।
हम्म।
ओके, तो फिर इफ़ यू थिंक के ये बेगिंग बोल ख़त्म हो जाएगा, इफ़ यू थिंक कि आप प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाओगे, if you think no, you are at best redundant.
हम्म।
ठीक है, the cold war is over,
hmm. Exactly.
the Iron country Curtain is over, the Cold War is over, the Afghan war is over, the Russian Federation is over.
हम्म।
ठीक है, times have moved on. Okay, आपका रेटरिक चेंज नहीं हुआ, आप वहीं फंसे हुए हैं। तो how do you expect a country to prosper?
हम्म।
ठीक है, हाँ, अजीब इसमें कोई लिम्बो में है
वो लिम्बो में अभी एक और जंग का वेट कर रहे हैं।
अब तो वो वाली ट्रेडिशनल जंगें भी नहीं होती, अब तो सारा कॉर्पोरेट है, मैन्युफैक्चरिंग वॉर्स है अब तो।
नहीं होगी।
अब तो सिर्फ उसकी वॉर है, चिप की वॉर है,
अब तो धंधे की वार है भाई, जो धंधा करेगा वो आगे बढ़ेगा।
सीधी सी बात।
जहाँ जितनी फैक्ट्रियाँ खुलेंगी, जितने क्या कहते हैं इकोनॉमी वॉर है। आप वहाँ बैठे हुए कह रहे हो कि जी वो हम इंडिया से कम्पीट करेंगे, इंडिया को ये दिखा देंगे। बात like I said again, India की है ही नहीं। अभी 600 बिलियन डॉलर के अकाउंट में पड़े हुए हैं भाई।
हम्म।
ओके, तुम्हारे 8 बिलियन मांगे हुए हैं, 1 बिलियन है तुम्हारे अकाउंट में। बंदा बात करे तो अपनी औकात के हिसाब से ही करे ना यार।
किम कार्डेशियन के पास एक से ज़्यादा बिलियन है, मतलब she is worth more than all of us.
सोचो, the best was that guy, वो जिन्होंने वो वो शाहिद नाम है उनका, that was a good one, जिन्होंने कहा पाकिस्तान बुला रहे हैं उनको, उन्होंने कहा कि take a hike, that was the best.
हाँ, शायद अनवर। हाँ।
अकलमंद आदमी था वो, ठीक है।
हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि अगर किसी को समझ आए तो फिर मुल्क आगे बढ़ेगा, अगर नहीं समझ आए तो हाँ क्या कहते हैं, पेट ज़रूर बढ़ेगा, मुल्क आगे बढ़े या ना बढ़े, जेबें ज़रूर भरेंगी, मुल्क आगे बढ़े या ना बढ़े।
हमने यही रेटरिक बनाया हुआ है कि अ, लोगों की ज़िंदगी इतनी मुश्किल करो कि वो यहाँ से बेच बाच के भागें और फिर बाहर जाके पीछे अम्मी अब्बू को डॉलर भेजें और उससे मुल्क चलता रहे।
देखो ये which is I tell you what, ठीक है, you you right now are as a third generation Pakistani. So my my grandfather is alive and he is 92.
माशाल्लाह।
He was born um, pre-partition, ठीक है। So his is first generation, my, my mother comes in and then I come in, third generation. So you and I are third generation Pakistanis, let's put it that way, ठीक है।
hmm.
एक वक्त आएगा जहां तुमने ये बात कही ना कि अम्मी अब्बू को पैसे भेजने हैं, जब अम्मी अब्बू ने मर जाना है तो ये पैसे बेटा नहीं आएंगे, ये पैसे ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है।
हाँ, एग्जैक्टली।
जो हम इंसेंटिव टू द क्या कहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी दे रहे थे, जो हालात आपने पैदा कर दिए हैं, एक टाइम आएगा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी आपके प्लॉट खरीदने नहीं आने वाले,
हम्म।
ठीक है। और वो भी कहेंगे जी ये पैसा कहीं और लगा दो, यहाँ वापस भेजने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
Don't underestimate and think के वही चीज़ जो 70, 80, 90, 2000 में चलती आ रही है वही 2040 में, 2060 में, 2080 में भी चलेगी। Do not underestimate the situation, ठीक है।
हम्म।
I have seen so many friends this year, इतने लोगों मैंने जो है जो कनाडा भाग गए हैं, जिन्होंने अलग पासपोर्ट्स ले लिए हैं, ओके, जिन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टियाँ सेल पे डाल दी हैं और दो दो बेडरूम के अपार्टमेंट में शिफ्ट हो गए।
कि जैसे प्राइस बढ़े और निकलो यहाँ से और गायब हो।
हम्म।
Because at the end of the day Junaid, सबको सुकून चाहिए, ठीक है, सबको खुशी चाहिए, हैसल किसी को भी नहीं चाहिए। सुबह इंसान उठे, पानी, बिजली, गाड़ी सब काम कर रहा है भाई, और सोचे कि अब आगे क्या करना है।
हम्म।
ये नहीं कि उसी कुत्ते की दुम की तरह रोज़ उसी में फंसा रहे जी। आज बाहर निकला हूँ तो रोड टूट गया है, आज वहाँ गया था तो जी वो चोरी हो गई, आज वहाँ गया था तो जी
हम्म। साइड मिरर ले गया कोई, कोई फ़ोन लेके चला गया।
पानी नहीं था, आज वहाँ गया था जी गैस नहीं आई, आज वहाँ गया था तो ये हो गया। You can't live a life like that. Okay, reading a newspaper in the morning in Pakistan can give anybody a heart attack.
hmm. <laughs> ये बिल्कुल है।
<laughs>
और वही वाली बात है ना कि दूसरा मैं इसको इस तरह देखता हूँ कि घर के बड़े जिस जो एक फंक्शनल फैमिली होती है उसमें पेरेंट्स का ज़ाहिर है बहुत बड़ा रोल होता है, वो एक गार्डियन होते हैं, अम्ब्रेला होते हैं और मामला चलाने होते हैं, सब कुछ चाहिए। जब घर के बड़े लड़ते हैं ना तो फिर बच्चे जो हैं वो डैमेज होते हैं। तो इसी तरह अगर हम मुल्क को उस मैक्रो लेवल पे देखें तो घर के बड़े, एक तो हमारे रोज़ चेंज हो रहे हैं, हमें पता ही नहीं हमारे अब्बू कौन है, और फिर वो आपस में भी लड़ते रहें और वो धींगा मुश्ती चलती रहे और हम बस देख रहे हैं अच्छा कौन है, आज क्या करना है, तो हम आगे कोई बड़ा प्लान ही नहीं कर पाते क्योंकि अच्छा जो भी गवर्नमेंट आती है वो अपना अगला इलेक्शन ही देखती है, वो 2040 2050 नहीं देखती।
बिल्कुल, बस
तो हम फिर वही जैसे आपने कहा शॉर्ट टर्म प्लानिंग से कोई घर नहीं चलता तो मुल्क कैसे चलेगा,
भाई तीन तीन या चार साल में क्या चल जाता है?
कुछ भी नहीं, ना ही कुछ प्लान हो पाता है। आप जैसे फिल्म की बात कर रहे थे, अब जैसे ज़िंदगी तमाशा जैसे कि बैन की गई, वैसे ही सिनेमा लोगों की पहुंच से दूर है, ठीक है। अब वो ज़माना नहीं है कि कैपरी में गए, पचास का टिकट लिया, पॉपकॉर्न लिए, देख ली। अब ज़रा महंगा आठ सौ नौ सौ लोग ज़रा कतराते हैं, ठीक है।
टिकट है, बिल्कुल बिल्कुल
तो अगर तो फिल्म आती तो शायद इतने लोग ना भी जा पाते सिनेमा, ठीक है।
बिल्कुल।
आ, बहुत एक्वायर्ड टेस्ट है, हर लोग डिशुम डिशुम ज़्यादा सलमान खान वाले फ़ैन है हमारी ज़रा अवाम, तो बहुत सारे लोग शायद ना जाते, लेकिन आपने उस पर इतनी बंदिश की क्या वो इतना हुल्ला कर दिया कि वो यूट्यूब पे आ गई।
इतना हुल्ला कर दिया उसके ऊपर, बिल्कुल, वो भी देख रहा है,
अब जैसे नहीं भी देखनी, उसके बाद वीकेंड अभी चौदह अगस्त आ रही है, छुट्टी है, क्या करेगा वो, ज़िंदगी तमाशा देखेगा।
देखेगा। एक्चुअली वो भी नहीं यार, तुम जीने तो दो इंसान को, लिव एंड लेट लिव, ठीक है, लेट सोसाइटीज इवॉल्व, ठीक है।
हाँ। हम्म।
कोई बुड्ढा बाबा बैठा हुआ सत्तर अस्सी साल का जिसको मर जाना चाहिए था अभी तक, या कोई बुड्ढा बाबा जिसको रिटायर होना चाहिए था अभी तक, अबे वो पॉलिसी बना रहा है,
वो पॉलिसी बना रहा है।
हाँ।
ठीक है, एआई क्या होता है, ठीक है। अब मैं आज ये सवाल पूछ लेता हूँ, I mean I don't know who the IT minister is, but I am sure he does not even know what word IT means, I am sure of it, ठीक है, in Pakistan I am sure of it, okay.
हाँ।
और अगर आप और आप देख रहे हैं कि हो क्या रहा है, तो जब आप कहते हैं कि एक अवाम डिस्कनेक्टेड है आपसे, ठीक है, या मुल्क से डिस्कनेक्टेड है, ठीक है, वो क्यों हो गई ये डिस्कनेक्ट?
इसलिए डिस्कनेक्ट हुई है बिकॉज़ आपने अवाम को छोड़ दिया है, ठीक है।
हम्म।
आज आप, आपको केयर ही नहीं कि अवाम क्या करना चाहती है और कहाँ रहना चाह रही है, ठीक है। आप एक क्या कहते हैं उसको, एक फैक्टर ऑफ डिनाइबिलिटी में रह रहे हैं, ठीक है। आपके पास रेप है, आपके पास वायलेंस है, आपके पास सोडमी, सोडमाइज रेप है और इंस्टीट्यूशनलाइज रेप हो रहा है।
हम्म।
आपने वो पता नहीं सरगोधा में जहाँ भी वो, अम, गुजरात में जहाँ भी वो, ओके, आपको इतने केसेस मिले हैं, सब कुछ मिले हैं, ठीक है, और आप उस पर कुछ करना नहीं चाहते, ठीक है।
हम्म। हम्म।
ये तो वही वाली बात है कि जी पार्क बनाओ, उस पर ताला लगा दो और फिर कहो जी फैमिली पार्क है, वो बेचारा वो काम करने आया है, वो हवा खाने जाना चाह रहा है, अब तुम्हें तो गर्लफ्रेंड, तुम्हें तो लड़की मिल नहीं रही जुनैद, अब वो बेचारा लड़की कहाँ से लाएगा फैमिली पार्क बनाने के लिए भाई?
हाँ, तो फैमिली कहाँ से लाऊं?
ये तो कोई लॉजिक ही ना हुआ।
ये हमारी सैंक्टिटी इतने खतरे में क्यों है कि मॉल भी नहीं जा सकते, पार्क भी नहीं जा सकते, सिनेमा भी नहीं जा सकते, मज़ार कायद पे भी नहीं जा सकते बुध वाले दिन,
हम्म, हम्म। बस वर्जिनिटी सोचते रहेंगे, है ना? <laughs>
और उसी में जो है ना फक कर दिया उसको दबा के।
बिल्कुल। और जबकि जो हो रहा है वो उसका ऑपोजिट है, ठीक है।
हाँ हाँ।
तो जब आप एक सोसाइटी को फ्री सोसाइटी जिसको आप कहते हैं, फिर वो स्वीडन हो, नॉर्वे हो, इंग्लैंड हो, अमेरिका हो, जो कुछ भी हो, ठीक है, क्यों लोग बाहर जाना चाह रहे हैं, क्यों लोग बाहर रहना चाह रहे हैं, क्यों?
हम्म।
ठीक है, क्योंकि उनकी ज़िंदगियाँ बन जाएंगी। यहाँ आपने कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दी। अगर लो मिडिल क्लास है तो वो लोअर ही रहा, अगर मिडिल क्लास है तो मिडिल क्लास ही रहा, ठीक है, और इनफैक्ट और नीचे गया, ठीक है, जो हालात हैं।
हाँ, सही है।
तो वो कहता है यार मैं बाहर मेहनत कर लूँ। आई रिमेंबर, मैं नाम नहीं लेना चाहता, एक, अम, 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 पिछले इन द यस्टर ईयर्स की बड़ी फेमस एक्ट्रेस थी, आ, अब कहाँ अभी भी हैं थोड़ी सी, लेकिन मैंने उनसे बड़ा अच्छा सवाल पूछा। मैंने उनकी, उनके भाई बहन के बारे में पूछा और उन्होंने बड़ी अच्छी बात की मुझे। उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं दीपक, अगर मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई और लोग मेरे बारे में कुछ भी कहें, लेकिन मैंने अपनी बहन को तो अमेरिकन कॉलेज में पढ़ा दिया ना, और अपने भाई को भी अमेरिकन कॉलेज में पढ़ा दिया, उनकी ज़िंदगी तो बन जाएगी।
That's so sad. कल भी मैं वो लाइव था और, uh, I was taking people on call ना साथ साथ, तो जो बच्चा आ रहा है सिर्फ जाने की बात कर रहा था, हर बंदा।
क्यों ना करे, क्यों ना करे। जहाँ मेसा जो स्कूल में बच्चे थे, कोई ड्यूलाइट में काम कर रहा है, कोई, कोई एप्पल में काम कर रहा है, कोई गूगल में काम कर रहा है। लास्ट ईयर मैं न्यूयॉर्क गया हूँ, I mean I met all of them, couple of four of them, and I was amazed with their lifestyle.
या?
Okay, कोई, uh, कोई सिंसिनाटी में था, कोई, कोई कनेक्टिकट में था, कोई बॉस्टन में था। They all came to meet me for old time sake. We were all from Saint Pat's, and I was amazed.
hmm, hmm,
I was amazed by, by कि यार वो, uh, मतलब तुम ये कर रहे हो, तुम ये कर रहे हो, तो क्यों नहीं? कौन सा इंसान नहीं चाहता अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाना?
हम्म,
ओके, और कौन सा इंसान चाहता है कि वो सारी ज़िंदगी किसी का नौकर बना रहे यार?
और मैं समझता हूँ कि क्रिएटिविटी, पोटेंशियल और हंगर कहीं से भी आ सकती है, ठीक है।
ट्रू।
मैं भी तो मीरपुर खास से ही आया हूँ, डॉक्टर अब्दुल सलाम भी एक बड़े से छोटे से गांव से ही आए थे, ठीक है।
Hmm.
तो ये कहना कि जो शहर में रहता है वो बड़ा आदमी बनेगा और जो गांव में रहता है वो नहीं बन सकता, ये तो बात ही ना हुई।
That's not no.
आप अपॉर्चुनिटी तो दें, आप हाथ तो रखें बच्चों के ऊपर, ठीक है।
Hmm. रख रहे हैं वो कहीं और रख रहे हैं।
हाँ एग्जैक्टली, मतलब हाथ तो रखें। आप यहाँ कहते हैं जी हमने क्या कहते हैं वो जो नया एक टर्म आया हुआ है वो स्टार्टअप के नहीं, वो दूसरा इंक्यूबेटर, ठीक है।
हम्म।
तो भाई हमारे यहाँ क्या है, चीज़ बना के छोड़ देते हैं। भाई तो पूछो तो सही वो इंक्यूबेटर के अंदर क्या है, सक्सेस स्टोरीज कितनी हैं, उसमें से किसको फंडिंग मिली, किसको क्राउड फंडिंग ना मिली, कहाँ से वो चीज़ आगे निकली।
हम्म।
Something that could be dynamic, something that could be twenty first century, something कि जहाँ आपसे ठीक है ना।
hmm. hmm.
I think uh, मैं उनका नाम लेना चाह रहा है, आपके एक मिनिस्टर थे उस ज़माने में, नवाज शरीफ गवर्नमेंट कोई मिनिस्टर थे, उन्होंने जब उनको कहा गया कि जी IT park बना रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जी वहाँ क्या आ, क्या कहते हैं टेक्नोलॉजी पार्क, कोई अल्फाज वर्ड है, तो उन्होंने यही कहा कि वहाँ पार्क बनेगा। उनको समझ नहीं आया कि वो टेक्नोलॉजी है, IT है या पार्क है, ठीक है।
हाँ।
um, जो the sad part is uh, that we've never been able to find the right person for the right job.
Hmm.
We've always gotten the wrong person for the wrong job. That's a fallacy of this country.
Yep.
Okay. Um, a simple example would be PIA.
Hmm.
It's a hospitality-oriented company. Okay. Look at the kind of people who work there. There is no hospitality.
Hmm. Hmm.
ठीक है.
There's no politeness, no greeting.
There's nothing. हमने CIP lounge में वही मिल रहा है, वो पैटीज छोटा वाला जो पिछले चालीस साल पहले बनाया होगा किसी ने, ठीक है ना, वो अपग्रेड ही नहीं हुआ वो पैटीज यार, और वो सैंडविच और वो जो छोटा वाला समोसा और वही वो डब्बा रखा हुआ है, ठीक है।
हाँ। हाँ।
और आप अंदर घुसते हो, आप कहते हो किसी टाइम वॉक में आ गया हूँ मैं, कोई सत्तर उन्नीस सौ
हाँ।
सत्तर साल नॉस्टैल्जिया जी रहे हैं हम लोग।
सत्तर, बिल्कुल हाँ वही वही चल रहा है, वही चल रहा है।
हाँ, हाँ, हाँ। कांस्टेंट नॉस्टैल्जिया में हूँ।
तो ऐसे तो मुल्क आगे नहीं बढ़ते, बिल्कुल भी नहीं।
अच्छा अभी आपने इंक्यूबेटर की बात की ना, वो हम देखते हैं you know India में इतने शार्क टैंक की आपने बात की, इतने वंडरफुल आइडियाज़ आते हैं, यहाँ पे कोई अगर होगा भी तो वो लाइमलाइट में नहीं आ पाता। परसों मेरी नज़र से एक ऐप गुजरी, उस ऐप का मकसद ये है कि जो लोग ओवरसीज़ हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनके प्यारे तो यहाँ दफन होंगे, अब उनकी कब्रों की किसी ने तो सफाई करनी है।
हम्म हम्म What a great idea.
हाँ, it's a great idea.
Great idea.
हाँ, तो ये कि आप बता दें कहाँ है और हम लोकेट कर लेंगे और उसकी सफाई करके फ़ोटो भेज देंगे आपको, है ना?
Great idea.
Idea is good.
Great idea.
Fiverr पे सब दुआएं करता है मज़ारों में।
हाँ, फाइवर पे तो है ना कि हाँ कि आपके लिए मैं दुआ कर दूंगा अब्दुल्ला शाह गाजी, तो मैं जाके कर लूँगा, तस्वीर भेज दूंगा आपको, वो पच्चीस डॉलर दे दें।
दे दें।
हाँ
चलो कोई देखो आइडिया तो है ना, देखो आइडिया तो है, you got to admit कि आइडिया है, अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर आगे आइडिया आगे बढ़ सकता है।
हाँ, ये
इसे मैं कहता हूं कि मुल्क में क्रिएटिविटी की कमी नहीं है, चांस तो मिले बच्चों को, चांस मिले।
कल सर एक जो, एक जौहर का उन्नीस साल का बच्चा मुझे मेरे साथ लगा हुआ था और वो।
कह रहा था कि किरियानो को अगर हम एक उस पर ले लें एक ऐप में वगैरह वगैरह, जिसने मुझे आइडिया जो दिया ना, कॉस्टको का मॉडल दे रहा था और उसको पता भी नहीं था कॉस्टको है क्या।
सोचो।
यानी कि एक billion multi billion dollar company का आइडिया उस जौहर के बच्चे को आ रहा था।
दिमाग में आया उसके।
मैंने पूछा तुम्हें पता है कॉस्टको क्या कह रहा? नहीं। मैंने ये कॉस्टको का तुम पूरा बता रहे हो कि एक मेंबरशिप हो, कम पैसों में हो, जो जल्दी वो होने वाली है उसका प्राइस कोड अलग हो। मैंने तू तो एग्जैक्टली वही चीज़ बोल रहा है।
जो सेल पे आनी वाले सेल पे आ जाए।
हाँ, तो कह रहा है वो ऐप में सारा हो तो आपको पता हो कि अच्छा आज कुकिंग ऑयल इस वाले पे सस्ता मिल रहा है, मैं यहाँ जाके ले लेती हूँ, तो घरेलू औरतें क्यों नहीं लेंगी?
हाँ,
मैंने यार उन्नीस साल का बच्चा।
क्यों? Opportunity, my dear Watson, you have to give them opportunity.
हम्म
ठीक है, बात हमें किसी के साथ कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी के साथ हमें compete करने की ज़रूरत है। The question really is कि are we competitive? Do we have a competition competitive streak?
Hmm
Do we want to compete? ठीक है, बात सारी ये है।
हम्म
ओके, नहीं तो हमारे साथ बहुत सारे दूसरे मुल्क हैं, I mean forget India, हमारे साथ बहुत सारे मुल्क हैं जो आज़ाद हुए हैं। मलेशिया है, इंडोनेशिया है, जॉर्डन है, इजिप्ट है, इन सबकी 1947 48 वाले हैं ये सारे, सिंगापुर है, ठीक है, सारे जो हैं आसपास वाले हैं।
हाँ ये हाँ सारे वो ब्रिटिश डोमिनियन जो थे उसी आसपास।
I mean look at their level in today's day and age. ठीक है,
एटीज़ नाइनटीज़ तक चाइना को देख लें आप।
हाँ हाँ
चाइना को देख लो, एटीज नाइनटी ब्रोक था चाइना।
हाँ
ठीक है, इनफैक्ट एटीज में China was the sick man of Asia.
Yup and 97 में साउथ कोरिया गॉट बैंकरप्टेड।
Absolutely,
वो आ, लोग पैसे ख़त्म हो गए थे बैंक में। उसके बाद so there was the study वो फोर्ब्स में आई थी कि साउथ कोरिया डिसाइडेड कि नो मैटर जो हालात हो हम एक परसेंट अपने जीडीपी का आर्ट एंड कल्चर में लगाएंगे। उसका रिजल्ट आज देखें, स्क्विड गेम पूरी दुनिया देख रही है, के पॉप पे पागल हैं।
बिल्कुल।
सरगोधा में लड़कियां के पॉप पैसा दे के उनको हैप्पी बर्थडे जंगकुक के बोर्ड लगवा रही हैं। गुजरांवाला फैसलाबाद वाले को पता भी नहीं बंदा है कौन। मतलब इतना पेनिट्रेट कर गए वो आर्ट्स एंड कल्चर में।
So the so the Spanish Constitution, when they changed it, Franco when, when Franco died, is based on art and culture, by the way.
है। हाँ
The entire constitution is for artists, for musicians, for designers, for art and culture.
हाँ
और हमने उसी को डेसिमेट कर दिया गंधारे बेच बेच के।
हाँ <laughs> ये कंजरों का काम है करके।
<laughs>
इसी तरह
हाँ बेटा, हर चीज कंजरों का ही काम है, तुम पता नहीं कौन से काम करते हो, हमें बता दो।
अच्छा, कोविड में टाइम नहीं गुजर रहा था इन लोगों का बगैर नेटफ्लिक्स के, बगैर स्पॉटिफाई के। देखना कंजर को ही है, बगैर इज्जत नहीं देनी।
हाँ,
थाई फूड का जैसे अभी उन्होंने मेंशन किया, नाइनटीन थर्टीज़ में आ, उनके किंग ने जो है बाकायदा एक वो बनाया, आ, एक डिपार्टमेंट बनाया कि वहाँ पे हम स्पेशलाइज तीन डिफरेंट टीयर्स के थाई फूड के शेफ्स बनाएंगे, एक स्ट्रीट फूड वाला, एक मिड टीयर वाला और एक आपका ओकरा लेवल का, ठीक है। और इनको हम दुनिया भर में भेज देंगे और दुनिया भर में हम अपने आ, कुजीन को फैलाएंगे, स्ट्रीट वाला स्ट्रीट खाएगा ही खाएगा। अब न्यूयॉर्क में बंदा जब खाएगा पैड थाई और वो बोलेगा अरे ये यहाँ इतना अच्छा मिलता है तो थाईलैंड में कितना अच्छा होगा, तो फूड टूरिज्म हुआ।
हम्म कैसा अच्छा मिलेगा। हम्म
अब ये नुसरत को हम यूं यूं देख देख के भाग भाग के नहीं कर सकते तस्वीर खिंचाने, बेसिक स्टेक है उसका, कोई इतना not out of this, मतलब यहाँ ज़्यादा अच्छा मिलता है।
पूरा पाकिस्तान खा रहा है नुसरत, over over price basic steak यार।
हाँ हाँ, यहाँ ज़्यादा अच्छा मिलता है कराची में।
टर्किश आइसक्रीम जो डांस करता है।
हाँ, टर्किश आइसक्रीम वाला देखें।
या because आप करना नहीं चाहते, आप इतने क्या कहते हैं जाहिलाना तरीके से लोगों को पुट डाउन करते हैं हर चीज़ के ऊपर। अबे ये क्या कर रहा है, डांस कर रहा है, अबे ये क्या कर, ये यूं कर रहा है, अबे ये यूं कर रहा है, ओके
हाँ
इंडियन करना वही आपने दस साल बाद करना है ना, पीछे रह जाएंगे बहुत।
करना है एग्जैक्टली, ठीक है।
हाँ
तो हम बड़े एक नेगेटिव क्या कहते हैं एस्पेक्ट से उस हिसाब से। I remember as a designer, जब मैं when I started design, I was nine it was 1994, okay, Pakistani fashion का कोई कोई नहीं था कॉन्सेप्ट। हाँ, तो जब मैंने शर्टें, I started with shirts, ठीक है। मैं उस ज़माने में लाल शर्ट भी बनाई, तो पीली शर्ट भी बनाई, तो हरी शर्ट भी बनाई। मुझे लोग क्रिटिसाइज़ करते थे, ठीक है, कि तुम क्या रंग बिरंगी शर्टें बना रहे हो, तुम ये बना। मैं न्यूयॉर्क से आया हुआ बच्चा, okay, they had no concept कि यार ये भी हो सकता है, ठीक है।
हाँ
आज तुम देख लो, बीस साल बाद, तीस साल बाद, पिंक भी पहन रहे हो, ब्लू भी पहन रहे हो, रेड भी पहन रहे हो, हर टाइप की उल्टी सीधी चीज़ें पहन रहे हो। भाई लोगों को चांस तो दो, let them grow, let them move forward. आप कैसे डिफाइन कर सकते हो? सिंपल सी बात, एक घर में दो बच्चे हैं, दो बेटे हैं, ज़रूरी नहीं कि दोनों बेटे एक जैसे ही निकलें। एक बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट निकल सकता है, एक डम निकल सकता है, ठीक है।
हाँ, ट्रू ट्रू।
स्मार्ट वाले को तुम बाहर भेजोगे और डम वाले को तुम पॉलिटिशियन बना दोगे पाकिस्तान में हमारे ऊपर डालने के लिए, राइट? ओके भाई चांस तो दो। <laughs>
<laughs> अच्छा, what were your challenges as a designer? वो भी 90s में, uh, you were starting, uh, industry इतनी डेवलप नहीं थी। What were your challenges then? और अब क्या challenges हैं आपके?
It was an unregulated market जिस पे कोई, जिसका सर या पैर नहीं था।
हम्म
फैशन शोज नए नए शुरू हुए थे, तो कभी डालडा बुला लेता था, कभी पैरासीटामोल कि जी फैशन शो कर दो। तो I decided, we couple of designer sat down, in fact this is a great story, we sat down and we said कि यार ये बहुत हो गया, we have to regulate fashion. So we made Fashion Pakistan Council, okay. और वहाँ से we came up with the concept of malls, concept of spring summer fall winter, जो कि बाहर इंटरनेशनली होता था, ओके।
हम्म
और आज कितने, उस बात को 1994 2023 नहीं, we started that in 2000, 20 साल, 23 साल, 23 साल में तुम रेगुलेशन देख लो पूरी, 18% टैक्स ले रही है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसके ऊपर, ठीक है।
ठीक, हाँ,
Look what we manage to do with retail, which the government of Pakistan couldn't do for domestic retail, we managed to do it, okay, because we put everything in a sancha.
yeah,
Mother's Day, Father's Day, ये सेल लगेगी, 14 अगस्त की सेल वो लगेगी, वो लगेगी, उसको पूरे का हॉलमार्क कार्ड बना दिया हमने उसको, ठीक है।
हाँ, हम्म
And we ran the Fashion Council for 13 years. We had a little bit of government support on it also at that time.
हाँ,
भीख मांगी हमने बहुत, कुछ पैसे मिले हमें, ख़त्म हो गए, उसके बाद हमने मांगे नहीं और काउंसिल ख़त्म हो गई, लेकिन रिटेल के सेक्टर को हमने बना दिया।
हम्म।
ओके, तो ये हमारे पास सैडली जैसे मैंने कहा टैलेंट बहुत है, बहुत कुछ हो सकता है, लोग बहुत कुछ कर भी सकते हैं, लेकिन करना कोई नहीं चाहता।
हम्म।
अगर जाहिल को सीट दोगे, बैठाओगे, उसको बोलोगे यार कल्चर तुम चला लो, या आईटी तुम चला लो, या साइंस तुम चला लो, जब जाहिल को पता ही नहीं है तो कहाँ से वो कुछ कर लेगा। दूसरा एक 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 ये जो शलवार कमीज़ है ना, मतलब ज़्यादा स्मार्ट नहीं है, सारे पेट निकले हुए मोटे मोटे ऐसे करके खुजाते हुए बैठे हुए हैं जहाँ जाओ। ओके, आज ही मैंने सुबह एक तस्वीर देखी, वो अमेरिकन एम्बेसडर के साथ वो बैठा हुआ है बंदा। यार थोड़ा तो बंदा स्मार्ट लगे यार, एक अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हो।
हम्म। अच्छा, हमारे इस पे बॉडी लैंग्वेज पे, पीआर पे तो कोई काम ही नहीं है ना। अब जो जो पैसे देने आया है चाइनीज वो ऐसे बैठा होता है और जो लेने वाला है वो ऐसे बैठा होता है।
हाँ, मैंने एक ट्वीट किया था ना, मैंने एक ट्वीट किया था जिस पर मुझे ना बड़े बैंकर्स का फ़ोन आया कि the the lenders who've come, हाँ, look like they are broke, and the and the beggars who've gone to beg are wearing wearing Brioni suits and Patek Philippe watches, <laughs> which is Pakistanis.
हाँ। हाँ। <laughs> हाँ।
तो um, क्या कहते हैं, लोग कहेंगे इस इंटरव्यू के बाद कि दीपक बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रहा है।
हम्म।
uh, बात क्रिटिसाइज़ की नहीं है, बात फ्रस्ट्रेशन की है, because when you've been in that uh, same field wanting your country to move forward, wanting wanting your country to move forward, ठीक है, and you want happiness, you want excitement, you want कि यार मेरा हमारे मुल्क का भी नाम हो, मैं भी बाहर जाऊं तो इज्जत से लोग बात करें और ये हो, ठीक है। वो झंडा अकेला नहीं लहराया जा सकता, उस पर एक बड़ी कलेक्टिव एफर्ट की ज़रूरत होती है, ठीक है।
हम्म।
और हमारे यहाँ जैसे मैंने कहा इतना टैलेंट है, वो सारे टैलेंट बेचारे अकेले अकेले अपना झंडा लहरा रहे होते हैं, ठीक है।
हाँ।
और जो एक्चुअल लोग हैं जिनका ये जॉब है, ठीक है, उनको पता ही नहीं कि उस टैलेंट को उस प्लेटफॉर्म पे लेके आगे कैसे लेके जाना है।
हम्म।
दुनिया से पहले अपने आप से कम्पीट करना है, अपने सोसाइटी से कम्पीट करना है।
ये तो आप बिकॉज आप चाहते ही नहीं ना।
दो हर्डल्स हैं बीच में,
हम्म।
देखो, बड़ा आसान है टेलीफोन बंद कर देना, बड़ा अच्छा आसान है मोबाइल फ़ोन बंद कर देना, ठीक है।
हाँ।
आप उस रूट को आइडेंटिफाई नहीं करना चाहते। अगर आप मुहर्रम में मोबाइल फ़ोन बंद करते हैं, आप क्यों बंद कर रहे हैं मुहर्रम मोबाइल फ़ोन, ठीक है।
हम्म।
अगर इतने साल से सालों से फसाद हो रहे हैं, कुछ हो रहे हैं, you better come up with a solution to that first.
या।
It's very easy to, क्या कहते हैं, चादर और चार दीवारी के लोगों को बंद कर दो, हाँ,
डबल सॉरी का बंदी लगा।
हाँ।
डबल वाली पाबंदी लगा दो। वो पाबंदी तो वो सेक्शन 144 तो हर दो हफ्ते बाद आ जाता है, अब तो पता भी नहीं है कब आता है कब जाता है, ठीक है।
हाँ। हाँ।
तो you not helping the people, you have to find a solution. अगर कल इंग्लैंड ये कहे कि ओ रोड पे बहुत शराब पी के बच्चे गिरे हुए थे तो हमने शराब बैन कर दी, that is not the solution. You have to find a solution to to live in that society.
hmm. हम्म।
अगर आपके पास अमेरिका देख लो, रेशियल क्राइम्स जो अमेरिका में हो रहे हैं, जितने अमेरिका में ये शूट आउट हो रहे हैं और शूटिंग स्कूलों में हो रही है, इसका मतलब है कोई स्कूल बंद कर दिए हैं, या लड़की लड़कों को दूर दूर बिठा दिया है, या बॉयज स्कूल अलग कर दिए हैं और गर्ल्स स्कूल अलग कर दिए हैं। You to find a solution.
हम्म।
Solution is not shutting down.
Solution is moving forward.
Shutdown आसान है ना, बटन ही तो बंद करना है। तो अगर बटन ही बंद करना है तो फिर इतना पैसा, इतना बजट एलोकेशन, इतनी बड़ी बड़ी फोर्सेस और ये अभी क्या ज़रूरत है?
अगर किस चीज़ पे जाती हैं मुझे बात बताओ, if if your cold war is over, if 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 communist China is over, Russia is over, Afghan war is over, आपने अपना बजट कम किया है, आपने मुल्क की sustainability के ऊपर ले गए, ठीक है, आपने कहा है कि ये these these departments are now redundant and now we need to क्या कहते हैं slim up and move forward.
अगर बटन ही बंद करना है, मामे को बिठा दो। hmm
No, so what is changed?
हम्म
ठीक है, आप ऑस्टेरिटी की बात करते हैं, आप क्या कहते हैं, आप बड़ी बड़ी आके स्पीचेस करते हैं और कहते हैं कि जी मुल्क का दिवालिया निकल गया है, मुल्क में ये हो जाएगा, मुल्क में वो हो जाएगा। ठीक है, किसी ने बड़ी अच्छी बात की यार, ये तो वाहिद मुल्क है जो जब उधार लेता है तो सेलिब्रेट कर रहा होता है।
हाँ, बाकायदा कि अल्लाह का शुक्र है आ गए, खुशखबरी।
हाँ बाकायदा तो अल्लाह का शुक्र है पैसे आ गए, खुशखबरी। यार अगर हम किसी से उधार लें तो डूब के मर जाना चाहिए भाई, कि उधार वापस भी करना है और तुम खुश हो रहे हो,
नहीं, हम खुश है ना, मैं वापस थोड़ी करना, वापस थोड़ी अगलों ने करना है या फिर हमने एयरपोर्ट दे देना है, हाईवे दे देना है, अल्ली वल्ली का।
तो ये कैसी बातें हैं करने की? बिल्कुल, तो फिर ऐसे तो कोई भी बात नहीं चल सकती। अगर अगर क्या कहते हैं वो किसी ने वो नहीं कहा था, बड़ी अच्छी बात है कि पाकिस्तान में जो रोड्स बनते हैं उसके ऊपर कॉन्ट्रैक्टर का नाम लगा देना चाहिए, ठीक है, तो पता चले भाई रिस्पॉन्सिबिलिटी तो लो।
हाँ, एग्जैक्टली।
ओके, प्लस आपने अपना अपना जो इतना पूरा गवर्नेंस का जो सिस्टम है वो इतना वीक कर दिया है कि आप किसी के कोई आपकी पकड़ में नहीं आ रहा। वो फिर गली का कॉन्ट्रैक्टर हो या स्कैमर हो या प्लॉट वाला स्कैमर हो, कोई भी हो, हर कोई निकल जाता है बेल लेके, हर कोई निकल जाता है।
हम्म
तो फिर वो आप एग्जाम्पल क्या सेट कर रहे हो? बिकॉज एक दफ़ा एक बंदा जो है अगर वो जेल से निकला है तो वो तो उससे बड़ा डाकू बनने वाला है ऑटोमेटिकली, सीना खोल के।
ट्रू।
तो हमारा स्टाइल है कि मुझे तो नहीं पकड़ सके ना, मैं तो बादशाह हूँ, राइट?
हम्म
सो आप खुद अलाउ कर रहे हो वो करप्शन टू मूव फॉरवर्ड, आप खुद अलाउ कर रहे हो weakening of your systems, weakening of your क्या कहते हैं इंस्टीट्यूशंस।
institutions.
तो how will you move forward? I mean the scandal that's come out in that Bahawalpur University is horrendous.
Hmm hmm
कि five and a half thousand videos and uh, uh, girls college and all of this crap. What have you done about it?
that too Islam Islami University.
Exactly. वहां आप एक प्रीचिंग कर रहे हो बैठे हुए और यहां पर इस टाइप की हरकतें अगर हो रही हैं तो फिर इस पर स्ट्रिक्ट एक्शन क्या लिया जा रहा है?
How are you preventing next university और next generation?
और next generation to safeguard you. हाँ, जैनब अलर्ट बना दिया है, तो क्या बना दिया? इस पे फोन कर लें। वो एक एक वो गवर्नर साहब है, उन्होंने कोई बाई वो बेल लगा दी है कि जी आगे टंग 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 कर दो।
हाँ, घंटा घंटी बजा दो
कोई गधा आता है, वो एक लाइब्रेरी बना दी है उसने, बाहर रोड पे एक लाइब्रेरी बना दी है चार किताबें डाल के, और वो कह रहा है अपने आप को वो सियाना समझ रहा है। मुशर्रफ साहब के ज़माने में वो आया था, उसे फवारा लगा दिया था एक कोई, वो पाइप के साथ, वो याद है फवारा, वो अबे
हाँ, और ये क्लिफ्टन ब्रिज से अगर उतरे तो उल्टे हाथ पे वो चेस का एक टेबल लगा दिया था कि लोग चेस खेलें।
बिल्कुल लोग चेस खेलेंगे। अबे
बन रही है सर।
मैंने देखा
यार
हाँ हाँ, वहाँ टिकटॉक बन रही थी।
टिकटॉक बना वहाँ दो लड़के नाच रहे थे उसके डांसर्स के।
तो ज़ाहिर है वो क्या करेंगे, आप लोगों को ऑप्शन नहीं दे रहे, जबकि आपके पास सब कुछ है यार।
हद है।
दुबई से किसी भी जगह का प्लान ले लो और आके उसको उसको कॉपी कर लो, कॉपी पेस्ट कर लो, ठीक है।
कॉपी पेस्ट ही तो मारना है।
आप वो करना ही नहीं चाहते। फिर आप कहते हो कि जी इस मुल्क में कुछ नहीं हो रहा। भाई आपका क्या कहते हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है यूथ को गाइड करने की। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, आप उस टेक्स्ट बुक्स में क्या डालते हो। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्कॉलरशिप्स की, उनको आगे लेके जाने की, स्पोर्ट्स की, इस चीज़ की। I mean for a country जहाँ स्क्वॉश का चैंपियन होता था, वर्ल्ड चैंपियन, वो भी ख़त्म हो गया। एक ज़माने में हॉकी चैंपियन होते थे, वो भी ख़त्म हो गया।
हम्म। इस बार तो क्वालिफाई भी नहीं किया ना कौन से गेम्स के लिए।
अभी वो जूनियर स्क्वैश वाले एशिया एशिया में बहुत बुरा आ रहा है सर हॉकी में।
ओके,
एशिया में हारा है।
बट जस्ट बट स्नूकर वाले को वो भी
पुलिस वालों ने उठा लिया स्नूकर।
हाँ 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 हाँ।
एक ज़माने में हम स्नूकर चैंपियन होते थे, ठीक है। बस एक क्रिकेट में आपका बल्ला चल रहा है तो बस बल्ला चल रहा है, बल्ला चल रहा है, सारे पैसे क्रिकेट में डाल रहे हो, क्रिकेट में डाल रहे हो।
In the year 1994 ना Pakistan was the only country in history who had like four world champions.
Four world championships, hockey, squash, cricket and snooker.
Hockey Hockey
या तो then what happened?
अब सब क्रिकेट फोकस्ड हो गए हैं।
क्या दूध गलत मिला है? मतलब इनकरेज करोगे वो नहीं, वो माई टाई वाला भी तो बेचारा लड़का है जो पिछले साल जीत के आया बैंकॉक में, वो माई टाई के वो कराटे टाइप
हाँ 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 हाँ
इस साल भी जीता है, इस साल भी
का,
हाँ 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 हाँ
जीता है।
वो भी जीता है। वो बेचारा उसने टीवी पे आके कहा कि मेरे पास तो पैसे नहीं है, मैं तो बड़ी मुश्किल से पहुंचा हूँ माई टाई खेलने के लिए।
हाँ हाँ हाँ।
तो इस तरह से तो नहीं चल सकता। प्लस आपके पास अकाउंटेबिलिटी नहीं है।
हम्म।
भाई पूछो ना भाई स्पोर्ट्स मिनिस्टर से कि भाई क्या मजाक है यहाँ पर, पूछो ना, पूछ के तो देखो।
भाई मैं गेम का नाम नहीं लूंगा, वो बेचारी बच्ची का करियर दाव पे ना लगे। चौदह साल की बच्ची मिली, जिस स्पोर्ट में थी वो उसकी नंबर टू है पाकिस्तान में, चौदह साल की है।
वाह,
और उसके वालिद साहब मिले एयरपोर्ट पे, तो कह रहे हैं अपने खर्चे पे दोहा लेके जा रहा हूँ क्योंकि फेडरेशन तो देती नहीं है, तो मैं तो नहीं चाहता उसका करियर ख़राब हो, तो मैं जेब से कभी इसको थाईलैंड, कभी मलेशिया, कभी सिंगापुर, अभी मैं दोहा लेके जा रहा हूँ उसकी चैंपियनशिप के लिए।
सोशल मीडिया भरा हुआ है आपका, चंदे मांग रहे होते हैं स्पोर्ट्स।
तो सोचो।
हाँ, सोशल मीडिया पे तो चंदे सब मांग रहे होते हैं।
वो अपनी एक्सरसाइजेस कर रहे हैं, डाइट देखें या फिर चंदे मांगे।
हाँ,
तो मुझे बात बताओ, अगर कोई चंदा मांग रहा है और आप सामने अकाउंटेबिलिटी नहीं कर सकते उस मिनिस्ट्री की, फिर वो मुल्क कैसे चलेगा?
2003-4 से ना पाकिस्तान जो ओलंपिक की जो ऑर्गेनाइजेशन है उस पर कब्जा किया एक बंदे ने।
It's a जोक यार, वो कुछ भी नहीं है।
अब बोल के देखा।
वो तुमने वो वाला वीडियो देख लिया है, वो जो अभी नया आया है उसका फीफा वाला,
हम्म
अभी देखा है? फीफा में वो गोरी कह रही है कि हमने कोई सेवन प्रोजेक्ट्स किए थे पाकिस्तान में, जिसमें से एक प्रोजेक्ट था फीफा की बिल्डिंग बनना, ठीक है, और बाकी छह प्रोजेक्ट्स यही थे।
हम्म हम्म
वो ओपनली कह रही है प्रीटी मच कि उन्होंने सारा पैसा खा लिया है, ठीक है, और खाली वो बिल्डिंग बनाई है और बस बाकी छह प्रोजेक्ट्स कंप्लीट ही नहीं किए।
या हाँ, और उसकी वजह से पाकिस्तान की टीम बैन भी हुई है, फीफा की रिकग्निशन भी गई है, और जितने प्लेयर जो अभी प्राइम एज पे हैं जिन्होंने जाके परफॉर्म करना था उनका करियर गया।
हाँ गए। तो आपने उस बंदे को या किसी को अकाउंटेबल ठहराया? जब आप किसी को अकाउंटेबल ही नहीं ठहरा सकते, ठीक है, एक एग्जाम्पल, एक भी एग्जाम्पल आप सेट नहीं कर सके अभी तक, तो फिर कहां से लोग डरेंगे? यहां तो सीना खाने सारे जबरू जवान हैं, बादशाह हैं।
हाँ,
वो आपकी ने एक बयान दे दिया पीआईए के पायलट्स वाला, पूरे यूरोप में पीआईए बैन हो गई, वज़ीर ने इस्तीफा नहीं
हाँ हाँ, पी आई ए बैन हो गए।
सोचो, वजीर ने इस्तीफा नहीं दिया।
दिया। सत्यानाश।
अभी रेलवे वाला देख लो, लकड़ी लगाई भी है भाई।
हाँ, लकड़ी लगाई हुई थी उस पर, बताएं यार।
तो इस टाइप की अकाउंटेबिलिटी में you are expecting a country to run forward, how? पैसा आपके पास है नहीं, आप खुद कह रहे हो मेरे पास पैसा नहीं है, आप खुद कह रहे हो जब भी बाहर जाते हैं हमारी बेइज्जती होती है। तो आपने अपनी इज्जत रखाने के लिए या इज्जत बनाने के लिए कौन से इक़्तिदाम किए हैं to move forward? Tell me,
hmm hmm
tell me one.
And like
Instead of trying to make your daughter and your, your bloody son as chief minister and prime ministers, क्या किया आपने इक़्तिदाम?
that's true. और एक <clears throat> हम्म
तो आप कैसे चाहते हैं, एक मिनट, आप कैसे चाहते हैं कि you will build a sense of nationalism, sense of loyalty, sense of pride, sense of performance, sense of future? Tell me how, explain it to me.
और ये गलत बात है कि जी आई शुड बी लॉयल, ठीक है, लॉयल्टी दोनों तरफ से चलती है, पहले बड़े ने देनी है फिर छोटा उसको करेगा, पहले माँ बाप ने शफकत देनी है फिर बच्चा बड़ा होके पाल पालेगा माँ बाप को, उनकी खिदमत करेगा।
Thank you. ना कि तो बच्चे को मारते हुए जाओ, मारते हुए जाओ।
ना ना कि हाँ बचपन से आप उसको मार दो बोलो कि चलो मुझे सलाम भी कर, ऐसा कैसे भाई?
बिल्कुल बिल्कुल
मतलब ये वही बात हो गई कि जब बच्चा पैदा होता है बर्थ सर्टिफिकेट की भी फीस भरता है, जब मरता है तो डेथ सर्टिफिकेट के लिए भी नादरा में धक्के खाता है, रिश्वत देता है, राइट?
बिल्कुल
तो पैदा होने से लेके मौत तक वो पैसे दे रहा होता है। इट्स लाइक कि मैं अगर एक टेलीफोन कंपनी की लाइन ली हुई है, मैं उनको बाकायदा बिल भी दे रहा हूँ और फिर आगे से वो बोले कि तू मेरे लिए तराने भी गा, तो मेरे लिए जान भी दे, क्यों दूँ भाई, मेरा तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट है, मैं पैसे देता हूँ।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली.
तो टैक्स एक बंदा दे रहा है, उल्टा आप कह रहे हो कि नहीं मैं कुछ नहीं दूंगा, तो सारा मुझे अपना टैक्स भी दे, सब कुछ भी दे, लेकिन मैं तुझे कुछ भी नहीं दूंगा, लेकिन तू मोहब्बत भी पूरी मेरे साथ कर।
So how do you change this mindset? Isn't that the question? That's the real question in today's day and age, um, with a, with a society that's completely torn apart, ठीक है, जहाँ बेचारे गरीब को पता है कि उसके लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है, उसको पता है कि I have to fend for myself.
hmm hmm हम्म हम्म
इन हालात में जहाँ पर इतनी महंगाई हो गई है, इतनी महंगाई हो गई है, ठीक है, आप कुछ भी नहीं करना चाहते उनके लिए, और आप लॉयल्टी चाह रहे हैं, आप सेंस ऑफ नेशनलिज्म और प्राइड चाह रहे हैं, आप क्या चाह रहे हैं?
हम्म
ओके, मैं अभी तुम्हारे आने से पहले एक ट्वीट किया है, तो मैं हर साल घर पे झंडा लगाता हूँ, ठीक है ना, बड़ा वाला, फुल ऑन।
हम्म
और मैं मैंने वो पूरा पुराना वाला झंडा पुराना हो गया, मैं ड्राइवर को बोला, मैंने कहा गाड़ी रोको कोने पे पेट्रोल पंप के, मैंने कहा नया झंडा लेते हैं। कहता सर क्या झंडा लेना है, क्या एक्साइटमेंट है, गुलाम ही तो है हम। अब ड्राइवर कह रहा है, मैं चुप हो गया, I didn't know what to say to him, ठीक है।
हम्म
इसका ये मतलब नहीं कि अवेयरनेस नहीं आ गई, यार डेस्परेशन भी आ गई है।
हम्म
ओके, बेचारा जाए तो कहाँ जाए यार, आई मीन अगर वो कहीं जाता भी है तो अगर डिग्री वाला ही घूम रहा है कि आप तो मतलब आपकी तो पॉलिटिक्स ऐसी है कि जो डिजर्विंग बंदा है वो एक पिरामिड में सेटअप में वो चांस भी नहीं है कि वो ऊपर बढ़ सके, ठीक है।
Hmm.
मे बी बाकी दुनिया में तो लोग वो भी ऊपर बढ़ जाते हैं, ठीक है। Sadiq Khan is a great example of that. यहाँ वो
I was gonna come to that कि उसके दादा अभी जैसे हमारे जो ओवरसीज जा रहे हैं उनके बच्चे पोते मेयर भी बन सकते हैं वहाँ, यहाँ तो सोच भी नहीं सकते।
एब्सोल्युटली जो न्यूजीलैंड वाला बन गया ना, तो
हाँ, स्कॉटलैंड वाला।
स्कॉटलैंड वाला, तो हम क्यों नहीं बन सकते?
हाँ।
क्योंकि आपने चांस ही नहीं दिया कभी किसी को, और आप चांस देना भी नहीं चाहते।
हम्म।
And that's the irony.
You think this will last long because nothing lasts forever?
I think this will last unless your mind, unless your unless, look, unless your mindset does not change.
Really?
ठीक है, you've got not just the capture elite, but you've got the capture above the elite also.
Hmm.
Okay? और मुझे ये लगता है कि जब तक यही नोशन चलता रहेगा कि उसने इतने बनाए हैं तो मैं भी इतने बना के जाऊंगा, ठीक है, and you're not gonna get off your high horse.
Hmm.
And Modi and Rahul Gandhi are great examples of this right now.
Hmm.
जो राहुल गांधी कर रहा है अभी इंडिया में, ओके, एंड हाउ चाय वाला became the prime minister, okay, जबकि Rahul Gandhi would be elite and Modi came from nowhere.
Hmm. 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 Hmm.
Great example of dynamics, ठीक है।
Hmm.
Sadiq Khan is a great example of that dynamics कि ठीक है, वही मुल्क जिसको हम who were, who were our colonial oppressors are the ones जहां पर अब जो गवर्नमेंट आ रही है वो उसमें it's all brown, unbelievable.
Yeah. It's all brown. Yeah.
तो दुनिया की प्रोग्रेशन इसको कहते हैं, ठीक है। दिस इज प्रोग्रेशन कि वो के एक क्या कहते हैं छोटी जात वाला भी प्रेसिडेंट बन सकता है, या वो हमारे यहाँ तो हम उसी में से नहीं निकल रहे भाई, ओके, हर कोई राजा महाराजा और चौधरी बना हुआ है इस मुल्क के अंदर भाई, उसी उस माइंडसेट ही नहीं निकल रहे हम, तो आप आगे कैसे बढ़ेंगे, ठीक है।
Hmm. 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 Hmm.
और ये माइंडसेट जो I was analyzing, we were talking to someone, you know where this mindset is coming from? This is very interesting.
Hmm.
The beauty of Pakistan is कि because it's only 75 years old, हर कोई अपनी आइडेंटिटी बना सकता है इस मुल्क के अंदर, ठीक है ना, बिकॉज वहां से आई हुई आइडेंटिटी तो आप खोना चाहते हैं और यहाँ के आगे वाली तो आप कुछ ही बना सकते हैं,
Hmm. Hmm.
ओके। आइडेंटिटी तो झूठी बन सकती है लेकिन माइंडसेट तो नहीं चेंज हो सकता मेरी जान, ठीक है।
Hmm.
क्या कहते हैं उसको, अच्छे ब्रॉटअप का पता चलता है, इसमें अमीरी और गरीबी का कोई वास्ता नहीं है, ठीक है।
Hmm.
तमीज़, आ, क्या कहते हैं, नज़ाकत, आ, क्या कहते हैं, इज्जत, इखलाक, ये सब पता चलता है एजुकेशन और माँ बाप और उनके बैकग्राउंड से।
इखलाक।
It has nothing to do with money, ठीक है।
Hmm.
एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग जिस तरह से यहाँ पर एक नई आइडेंटिटी बना चुके हैं और हर अपने आप को कहीं से पीछे से कोट करते हुए आ रहे हैं, जबकि पीछे कोई ढोल में कुछ है नहीं।
Hmm. Hmm.
And that's the irony of this country.
है Deepak, I had so much to talk to you, but इंशाल्लाह हम दोबारा एक और बहुत जल्द सिटिंग लगाएंगे। मुझे बहुत मज़ा आया, I had a great time, good thoughts.
Any time.
और कल 11 अगस्त है, तो 11 अगस्त के बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप?
Well, कल माइनॉरिटी डे है जिसमें मुझे भी पहली बार इनवाइट किया गया है, तो मैं भी
Is this happening for the first time? No, I mean like the march.
I don't know, I'm I'm I have been invited for the first time.
मुझे भी कल ही मैंने पहली बार सुना है कि
<laughs> तो I think it's a good thing because आजकल के जो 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 हालात हैं उसमें तो पूरा पाकिस्तानी माइनॉरिटी है, खाली हम या तुम नहीं। हाँ, और uh, मेरे ख्याल में सबको आना चाहिए और सबको एक दूसरे को इनकरेज करना चाहिए बिकॉज uh, जितना आप uh, um, यकजहती दिखाएंगे और आगे बढ़ेंगे उतना ही you'll be a better citizen and a better Pakistani, ठीक है ना, rather than being whatever you want to be.
हम्म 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 हम्म
तो check it out because I am checking it out for the first time.
Sir, I'll see you there tomorrow.
<laughs> Yeah, thank you, thank you guys, thank you.
Thank you so much, Deepak. Lovely talking to you. So ये थे Deepak Perwani. I hope you guys enjoyed the episode. अगर आपको लगता है कोई सवाल मैंने नहीं पूछा तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। दीपक का ट्विटर मैंने हैंडल मेंशन किया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है अगली एपिसोड में। तब तक अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।